प्रेजल और एव्रिवन आप सबका हम यहोश्वर अंजीत रॉबिन मनिस्ट्री में सुवागत करते हैं वैं हमारे लिए पैदा हुआ युर्द नदी में परमेश्वर ने उसका अभिशेख किया उसने परमेश्वर के राज्य का परचार किया वैं बिमारों को जंगा करता और दुस्ट आत्माओं को निकालता है वैं हमारे ही पापों के लिए क्रूस पर चड़ाया गया परमेश्वर पिता ने उसे मृत्यु से जिलाया वैं चालिस दिन और चालिस रात लोगों के बीच रहा पांसो से ज्यादा लोगों ने उसे देखा तब वैं स्वर्ग पर चड़ गया वैं जल्दी आ रहा है क्या आप सब दयार हो आओ हमारे साथ चुड़े और परमेश्वर की शक्ति को मैसूस करें किर्प्या हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें तांके आने वाली हर एक वीडियो और परमेश्वर के अद्बुद और शक्तिशाली कामों को देख सकें अमेन हालिलूईया हालिलूईया सब जने अपने हथा नू उठा के बोलो हालिलूईया सब जने अज घुषा की तो हाम नू परमेश्वर इस जगह ते से इसलाम्दklär अंदर परमेश्वु चीद हब सरतांवाहर कर दिया और अससे समेंठे लई परमेश्व चीद हमाहर भाह सरतानवाहर कर दिया और सच्मुच जो लोग रास्ती वी चारी और नानु परमेश्य संभाल के ले किया चुकियां और सच्मुच आज दी मीटिंग दे द्वारा तुसी बहुत सरा ब्लेस हो चुकियां और जो ऑनलाइन मीटिंग देख रियां ना सब नानु भी मेरी वलों दी जैम सी दी और सब जो लोग इस जगा दे इकठियां या नानु भी मेरी वलों जैम सी दी और सच्मुच परमेश्य ची ने इस जगा दे इकठियां किता हैं इस गल दे लेए परमेश्य ची दा बहुत सरातान वात कर दियां सस्थ मुच्य सजगा दे कठ्टी हैं कर एक नॉर्मल गया सचमुच परमेशने देपी तो की सचमुच इस गाल दे या जसी पश्माट रोगटाई और जो लोग अंधिकार दी शक्ती विच फसी होया सचमुच ओनानों बचाओं दे लई साड़ी हर रोज चाहत होनी चाही दी कि प्रभू तो सचमुच साड़ी द्वारानों बचा चुका और जो ओनलाइन मीटिंग देख रही है सचमुच पाइमेश ओनान भी बहुत साड़ा ब्लेस कार चुकिया और आज दी मीटिंग ओना दी लाइवे साड़ी द्वारानों परगट कार चुकिया और होन ऐसी सब्जा ने अपनी आखान बांद करके पाइमेश देगे अपने मन लेके जावांगे और अपने गुटने पारों के अपने हतानों उठावांगे कि सचमुच पाइमेश जो तुम आईदा देन देता पाइमेश सड़े जीमत लई लाब दाई को वे सब्जा ने अपने आखानों बांद करके शिरानों चुका आखा और गुटने पारों के प्रबुदि जावांगे तरिफ मेरे महन परमेश सदु हाडाता नमात कर देया मेरे परमेश जी जो तुसी आज़ दा सुन्दर समा देता मेरे परमेशों सान सबना न संबाल के रखिया मेरे परमेशों ची तुसी आज़ देन तक सान जीवत रखिया मेरे परमेशों इस गाल देले तो हडाता नमात कर देया मेरे परमेशों ची असी टोहा डिकल मेरे खुदा अज और सिखा चुक्यों मेरे परमेश जी चुन भख जालम वातीज обсштवा मेरे खुदा तोी अषिट सच्मुच मेरे खुदा आसी शर्मिनदया होके ना जाए र ace अज़तेरा तरी रूर हाग दे अनुसार चलन वाले बन के जाए ये मेरे परमेश्य उसच्मुच मेरे परी मेरे खुदा आस दे दूरा मेरे परमेश्य अजे वचन सनो कीमती वचन के ब एक प्रपमेशे जाता कर मेरे पारमेशेर आपने धासे नी होज पर अपने गालए जुचिए के विपार्मेशें अर हमे खुड़ि रहे दोविए आपने घासे अंधाले इसर्ओ आपने दासे कर आके मेरें प्रमेश जि अज रत जीओ-दे अदें जिवनानोंस बदन थे लई होवे मेरें Eaton हर्यंक बढ़न लई तन्वां कर्देया मेरे खुदा क्षा ती सच मुझ महां ते दे यावांब पर मिश्रों मेरें पर मेशंगा देन्क मेरे कुदा अदेन्क में खुदा को सबस्क्राइबー संकी उत्तर देच विर्भू जो लोग रास्ते दिवेशारे नहीं मेरे परमेशों नदी मदसा इता करके इस च्छाहिए स्वाइश नम्त पहुंचा चुकियों मेरे परमेशों ची आचीक जीवन दिवेशा अज जी वचन सौग उना फलानों परगट करन मेरे परमेशों तो कि सच मुझ ऐसा कर चोगी हो मेरे ऑन मेरी परमेश हैं से आसी हर ये sóloकर दीन ही परमेश को लोओ सबच्चेन अपने मुखान घोल के मंगो घृ कि अपने पने परमेश ही अपने हुआ कुष्फ ना कर गि goosebumps असीड मेरे परमेश हैं जे तरह ऐ आत्मा जॉननी जिस आत्मादे न थिल जो पर न चोनना मेरे पर मेश्य क्योछ própriaenne वसी तरह महमा करिए मेरे पर मेश्योन ची असरे थे लॉभ पर प्रभु थ types ी तु नहीं प्रभु मेख देए अराधना अंयाचित निप्रभू है अनु मेरे गुधा मेरे घुद को मेरे खुदा तु स मुझ आपिवू लो रागेश कोeze मेरे पर मेश्ये सरी मीठी प्रभू HOW लोग है को सब्सक्यव मोरे तिरः आदम अजलात आपरेशानिया यह होदा I also channel akar क्रूका है मेरे परमेश की तो सच्मु जर अजादा आपना मसाई ज्यांने बचटाथ का चुका है मेरे परमेश तेरी कोई वी का मोखनी है मेरे कुदा दूसा कुछ पर्मेश, को लो मगो कलिस्या प्रभु तुसर नो समझ बोदे चुका है आवस् Land on Maintenant ऐस आड़ नो पर मेश घी अल Kent Hack族 अयह आट्मा नो मेरे पर मेशीघ करूं कर दो अखो ने ऊसमय को सिए लोहीं को vient सब्कुरा ख़ोत द एक और भूक और आजांक परूर चर्ण अपरकवी एच प्रूंच मेरे उडले साज कर यह मेरे परमेश, ज़ीवन रहा दे और हो कहना जुन केगाने हैं आज तरे दास दे द्वारा हीलिंग प्रेह हून वाली मेरे परमेशा सदे जीवना नू बदल देवे मेरे परमेशा जी सच मुझ मेरे परमेशा जी नेश्चा कर दे विश्वास कर दे ब्लीव कर दे मेरे परमेशा जी और सादी आस्ञानु कदिशविक ने नहीं हों देगी मेरे पार्मेशरा करने मेरे परमेशे सब सैतानिया परमेशय् साथ ऑढ राधना तोड मेरे परमेशर्ज हर एक डी लाइफ्स एच जागा दा अधमा शनन मेरे परमेश और ऐग इंसान इस जगा दे आणवाला प्रभु है तरी रू आत्मा ना पर के अराधना ह cry alan मेरे पर्मेश और स सदीद आत्मन झुछ जो 1 जुपया प्रभू ता कि 100 तयरा वचन जो है सुना मेरे परमेश ऑ्सच मुधस मचे रूनाल पर जो अब दाना और सच मुझस छुट ननो शुन कर नरी प्यास स्टम फोच जाओं और मेरे परमेश जिह मेरे प्रभू तेरे वचनानों सुना देले यसी में प्यासी है मेरे खुदा तो सानु ओवले वचन सिखा जुका है मेरे परमेश्या सानु जिन्ना वचना दी जुरूरता प्रभू जिन्ना दी कमी है मेरे परमेश्या साडी लाइफ दी खतम कार चुकियो मेरे परमेश्या त आमेन प्रभू येश्य मासी तो आमेन आमेन हालेलुया हालेलुया सब जने अपने हत्ताँ न हुठागे बोलांगे हालेलुया किसे दावी हाथ निमानियों ना चाहिद सब जना दे हां थुच्चे ओने चाहिदे कोई ब्लेंटिय टीम वर्शिप टीम कोई भी जने आ इस सच मुझ परमेश इस जगाते मजूद और तोड़ सबना दे मना नू देख रहे हैं कि कौन किस मान दे नाल इस जगाते आया आज दानू परमेश बहु सरा ब्लेस कार चुकिया प्रभू येश्य मसीदे नावेच और सच मुझ होना सी अराधना विच जावांगे सब जोने अ अ fascisto हमें एदस ना स्च मुझ होना तोखान कि आतते में लो पारत इस जग फनUp लुखुष्पुष्यू आलेलुई सबस्क्राओं आलेलुई भनेवाद येश्व। आलेलुई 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 नो एक प्रभुदियाराधनार देलिय। स्वरिक दी और अपने हथा नो उठा के आई एक लिसिया उस प्रबु दी असी प्रस्तिश नो करिए हालेलुईया दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दी हां तेरी अरदना चल दे सहाले मैता ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना दिल दी गहराएं आचो ये सूझी कर दा हां तेरी अरदना हाँ चल दे सहाल नायसु जी चल दे सहाल नायसु जी कर दा हा तेरी आ रातना दिल दी कहराया तो यसु जी कर दा हा तेरी आ रातना दिल दी कहराया तो यसु जी कर दा हा तेरी आ रातना चल दे सहाल नायसु जी चलते सा हाले में तायसुजी करता हा तेरी अरादना स्लिदी गहला यासुजी करता हा तेरी अरादना स्लिदी गहलाए तो यसुजी करता हा तेरी अरादना क्रीजिया रून में दिन से इस पर मेशुन की और आप में करे अपने हादों को हुराने हो इस दिन की है बत्या से पर में दोरां कि आस ती कम दोरां का हुराने हो इस पर में दोरा आतों से ईसा अपने है पस्यासी मैंता जित्थे दुखादा हनेरा जित्थी मैंनु रोशनी तो जित्ता हो सवेरा जित्थे पस्यासी मैंता जित्थे दुखादा हनेरा जित्थी मैंनु रोशनी तो जित्ता हो सवेरा जित्थे चलते सहाले मैंता जित्थी चलते सहाले जैका ये सुझी करदा हने तेरी अरातना दिल्धी कह राया चो यह सुझी करदा तेरी अराजिना दिल्धी कह राया चो यह सुझी करदा तेरी अराजिना तालियों के साथ प्लीसियों करमेश्वर के अराज ना करें पापा मेरे अंतों छुटे काराज हो गिया यह सु तेरा लहू मेरे पापा नो तो गिया पापा मेरे अंतों छुटे काराज हो गिया यह सु तेरा लहू मेरे पापा नो तो गिया पापा मेरे अंतों छुटे काराज हो गिया यह सु तेरा लहू मेरे पापा नो तो गिया तेरी दयान में ता यह सु जी तेरी दयान में ता यह सु जी तेरी के लावी वे तो यह सु जी तो गियाओ चारी तो गिया तेरी आला दिना तेरी आखमादी में थों गिनते वी होनी नई पड़े आकला महरे गल्यन होनी थी तेरी आखमादी में थों गिनती वी होनी तेरी आखमादी में थों गिनते वी होनी नई पड़े आकला महरे गल्यन होनी थी तेरे आकमाली में तो किरती भी होडी ली बोडी आकलाप हो देंगाल अन होडी आए नाकमाली में ता यसु जी आए नाकमाली में ता यसु जी कर दा हा तेरी अरादना तो यसु जी कर दा हा तेरी अरादना दिली थी गहराई आचो यसु जी कर दा हा तेरी अरादना खुशी के साथ लिस्या दिली थी गहराई आचो यसु जी कर दा हा तेरी अरादना दिली थी गहराई आचो यसु जी कर दा हा तेरी अरादना चलते सहाली मैं ता ये सुझी करता हां तेरी अरातना जिल्दी गहराया जो ये सुझी करता हां तेरी अरातना जिल्दी गहराया जो ये सुझी करता हां तेरी अरातना जिल्दी गहराया जो ये सुझी दिल की गहरा जो यसु जी तेरी दयाली मैता यसुझी करता हां तेरी अराद ना तेरी दयाली मैता यसुझी करता हां तेरी अराद ना तेरी दयाली मैता यसुझी करता हां तेरी अराद ना दिल से एंग्लीसिया खोरी खोरी शी पापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापापा कर दहां तेरी आराजना कर दहां तेरी आराजना चंदे सहाली में ता यसुजी करता है तेरी अराजना जिर्दी के राया जो यसुजी करता है तेरी अराजना जिर्दी के राया जो यसुजी अपने हाथों को हिलाएं क्लीसिया उसकी भलेये को याद करें क्लीसिया जो उसने हमारी जिन्दगी में की हैं तेक पल्याई के लिए उस प्रभु का धन्यवाद कीजिए अपने होठों से उस प्रभु का धन्यवाद करें दिल दी गहराई अचो यसुजी करिदा हां तेरी अरदिना प्रभु ने अपनी महिमा की सिवाए अपने धन्यवाद की सिवाए हमसे कुछ नहीं मांगा है इकलीसिया हम उसका जितना भी धन्यवाद करें उतना ही कम है हालेलुया दिल दी गहराई अचो यसुजी करिदा हां तेरी अरदिना दिल दी गहराई अचो यसुजी करिदा हां तेरी अरदिना हालिलुए यहालिलुए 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 थेकी जीजिस दनबाद यह जो हालेलिया मेरा रब सोना तु आवा मेरी सुन दाए मेरा रब सोना ना होते जेहा कोई ये ना कोई होना ना होते जेहा कोई ये ना कोई होना तु आवा मेरी सुन दाए मेरा रब सोना दू आवा मेरी सुने दाए, मेरा रख जोना ना ओदे जेहा कोई है, ना कोई होना ना ओदे जेहा कोई है, ना कोई होना मैं देमा की मिसाल यो दिन और बड़ा बे मिसाले जो भी हा मैं अज सारा ये सुदा कमाले मैं देमा की मिसाल यो दिन और बड़ा बे मिसाले जो भी हा मैं अज सारा ये सुदा कमाले मैं देमा की मिसाल यो दिन और बड़ा बे मिसाले मैं वोदेनलोबाति के कधी किसे नू नी चोना मैं वोदेनलोबाति के कधी किसे नू नी चोना मैं ओदे दाल बात केत दी इसे नूनी चाओणा तु आवा मेरी सुनताए मेरा रप जोणा तु आवा मेरी सुनताए मेरा रप जोणा जोवे में तो पुली कोई ओ करी देंदा माफे लगो दा तो के मैंनू करी देंदा साफे जोवे में तो पुली कोई ओ करी देंदा माफे लगो दा तो के मैंनू करी देंदा साफे जोवे में तो पुली कोई ओ करी देंदा माफे लगो दा तो के मैंनू करी देंदा साफे ये होगे मैं तो फूले पाई, और आदि में तामा भे लहूँ होगे मैंनो तरी दे जगा भे है दरियो दे तुं पाया, मैं मंघी आभी जोना है तरी हो दे कौँपाया, मैं मंगी आभी जोना ना तरी हो दे कौँपाया, मैं मंगी आभी जोना ना दे जहा कोई है, ना कोई होना तु आमा मेरी सुन गाए, मेरा रब जोना तु आमा मेरी सुन गाए, मेरा रब जोना जिमा का सदा ते बेलाई जिमा का सदा ते बेलाई जी मांगा सदा तेरे लई का मांगा तेरे नाची करांगा मैं मुनाती तेरी दुनिया जहाँ जी जी मांगा सदा तेरे लई का मांगा तेरे नाची करांगा मैं मुनाती तेरी दुनिया जहाँ जी जी मांगा सदा तेरे लई का मांगा तेरे नाची करांगा मैं सेवा तेरी दुनिया जहाँ जी मैं प्यारी मसीहाता कदे नहीं पुलाणा मसीहाता कदे नहीं पुलाणा ना ओदे जहा कोई ये ना कोई होना तु आमा मेरी सुन दाए मेरा रब थोना तु आमा मेरी सुन दाए मेरा रब थोना मैं देमा की मिसाले अदी आवड़ा पे मिसाले जो भी हा मैं अज सारा ये सुन दाए मेरी सुन दाए मैं देमा की मिसाले अदी आवड़ा पे मिसाले जो भी हा में अज सारा ये सुन दाए मेरी सुन दाए मैं अदे नालो बात के गदी किसे नो नी चौना मैं अदे नालो बात के गदी किसे नो नी चौना मा अदे चिहा कोई है ना कोई होना मा अदे चिहा कोई है आवड़ा पोई होना तु आवा मेरी तुरगाए, मेरा नापतोरा ना ओटे के अपोई ए, ना गोई होना ना ओटे के अपोई ए, ना कोई होना मैं देवा की मिसाल यो दिन और बहना बे मिसाले जो भी हाँ मैं अची सारा ये सुदा समारे मैं देवा की मिसाले यो दिन और बे मिसाले जो भी हाँ मैं अची सारा ये सुदा समारे मैं ओटे ना ओटे के अपोई ए, किसे नो नी चाउना मैं ओटे ना ओटे के अपोई ए, किसे नो नी चाउना मैं ओटे ना ओटे के अपोई ए, किसे नो नी चाउना मैं अधिना लगादी के जदी इत्मेनों दित्योरा तु आवा मेरी दूरता है, मेरा रपतोरा तु आवा मेरी दूरता है, मेरा रपतोरा नार तु आवा मेरी दूरता है तंपो και मेरी दूरता है, मेरा रपती आवा पत्तार है नखो इए, नखो इमोरा नखो इमोरा नखो इमोरा नखो इमोरा दुआमा मेरी सुनदाए मेरा रब सोना नखो इजया को इए ना कोई हो ना मैं देमा की मिसाल योगी ओ बड़ा बे मिसाले जो भी हमें अच्छ सरा ये सुदा कमाले मैं देमा की मिसाल योगी ओ बड़ा बे मिसाले जो भी हमें अच्छ सरा ये सुदा कमाले मैं देनालो बाद के कदी किसे नू नी चाणा मैं देनालो बाद के कदी किसे नू नहीं चाणा ना ओदे जया कोई ये ना कोई हो ना दूआ मेरी सुनदाए मेरा रब सोना हाललुया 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 ना चाणा हुआ हाandel हाफ मैं तो मसी के लिए पागल हूं मैं तो मसी के लिए पागल हूं दीवाना हूं मैं तो मसी के लिए पागल हूं दीवाने हूं पर मैं तो ताड़ी मिचाँगे हूए अपने मनन खोल के हूए अराद मनने लए ओदे जीवाने बढ़के रुदादी हजूर्यश् मैं तो मसी के दिये पागल हूँ जीवाना हूँ मैं तो मसी के दिये पागल हूँ जीवाना हूँ मैं तो मसी के दिये पागल हूँ जीवाना हूँ मैं तो मसी के दिये पागल हूँ जीवाना हूँ मैं तो मसी के दिये पागल हूँ जीवाना हूँ मैं तो यह जागल हूँ कर दो कर दो कर दो को ने समझा आवारा हूँ मैं उसके बचन का बन जारा हूँ मैं लोगों ने समझा आवारा हूँ मैं उसके बचन का बन जारा हूँ मैं लोगों ने समझा आवारा हूँ मैं उसके बचन का बन जारा हूँ मैं लोगों ने समझा आवारा हूँ मैं मैं उसके कदमों में मैं उसके कदमों में छोटा सा नजराना हूँ मैं उसके कदमों में मैं उसके कदमों में छोटा सा नजराना हूँ मैं तो मसी के लिए पागल हो दिवाना हो उसके बदन से महामुत्वति का जर्णा उसको बड़ा था मेरी खातर ही मदिना उसके बदन से महामुत्वति का जर्णा उसके बड़ा था मेरी खातर ही मरना उसके बदन से बहा मुद्धी का जर्णा उसमें बढ़ा था मेरी खादर ही मरना उसके बदन से बहा मुद्धी का जर्णा उसमें बढ़ा था मेरी खादर ही मरना जो पी है ना उत्रे मेरी कईए खुदा के नाप करिए जो पी है ना उत्रे मेरी मैं ऐसा मस्ताना हो जो पी है ना उत्रे मेरी मैं ऐसा मस्ताना हो मैं नू ऐसा यसू अमरत पीला दे मैं ऐसा यसू अमरक पीला दे के फिर मैं ऐसा यसू अमरत पीला दे के तेर का नू प्यास न लगे याचे चच्चा अम्रक्ती लाग के वेर कादू याचे नहां दगे हादा दूए हादा दूए हादा दूए क्योंकि आजकल थोड़ा समाइदा आ गया है कि आजकल सारे दौलतवन पजरेने एशो अराम वाल पजरेने तुसी एवच्चन से लिखिया है कि असी एक दिन उठाए जणा है उस महान परमेश्वर जिन्दा खुदा वंद खुदा जिदो सानू लैना वेगा असी ओ दिन आल उठाए जावांगे एक बरी दोने हाथ उपर करके मैं कर रहा हूँ उड़ जाने की बाते तुम कर रहे हैं कुछ पाने की बाते मैं कर रहा हूँ उड़ जाने की बाते तुम कर रहे हैं कुछ पाने की बाते मैं कर रहा हूँ उड़ जाने की बाते अपने ही लोगों में हूँ, अपने ही लोगों में हूँ, विर्भी मैं बेहगाना हूँ में बेहगाना हूँ, विर्भी मैं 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 बेहगाना हू पागल हो दिवाना हो प्रिवाना हो, मैं ढूल मसी के जिए, आक गू, आक गू मैं आसा यू मरगबी लादे, मैं आसा यू मरगबी लादे, मैं आईसा यू मरगबी लादे मैंनु ऐसा यसु अमरत पीला दे के पहेर मैं नु प्यास ना देगे ऐसा यसु अमरत पीला के पहेर मैं नु प्यास ना देगे आट दो हो आलेलुया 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 काउद दिने रच ना दी एतका प्यार मेरे दिल में पारी दे आलेलुया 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 उसके बचन का बन जा रहा हूँ मैं लोगों ने समझा आवारा हूँ मैं उसके बचन का बन जा रहा हूँ मैं लोगों ने समझा आवारा हूँ मैं मैं उसके कदमों में, मैं उसके कदमों में, छोटा सा नदराना हूँ ए दुनिया बहाँ में, तुम किसे के लिए, बागल हो जिवाने हो मैं तो मझी पे लिए, बागल हो जिवाना हो मैं तो मझी पे लिए, बागल हो जिवाना हो मैं तो मझी पे लिए, बागल हो जिवाना हो बागल हूँ दिवाना हूँ मैं तो मसी के लिए पागल हूँ दिवाना हूँ बागल हूँ दिवाना हूँ बागल हूँ दिवाना हूँ मैं तो मसी के लिए बागल हूँ दिवाना हूँ मैं तो मसी के लिए पागल हूँ दिवाना हूँ हाले दूए हाले दूए हाले दूए हाले दूए हाले दूए अपने हातों को उठाएं क्लिश्या उची आवास से बोले बुलंद वास बोले हाले लुए हाले लुए उची आवास से बोले हाले लुए थैंक्यू जीजस परमेश्पर कम है बहुत सारा धनेवाद करते हूं आज के दिन के लिए हालिलुया उची आवाज से बोले क्लीश्या अपने हातों को ठाएं जितने भी लोग ऑनलाइन मीटिंग को देख रहे हैं वो भी अपने हातों को ठाएं बोले हालिलुया क्लीश्या आप जितनी उची आवाज से बोले हालिलुया तो आपकी आशिश उससे बड़ी है क्लीश्या उची आवाज से बोले हालिलुया अपने तोनों हातों को ठाएं बोले हालिलुया हालिलुया प्राइज अलोड एव्रिवर्ण, हैव ब्लेस्ट दे टो अलोफ यू एंड ओनलाइन व्यूवर्स, जितने भी लोग यहां पर मजूद ने, जहां फिर ओनलाइन मीटिंग को देख रहे हैं, उन सबका में खुदावन की हजूरी में सुवागत करती हूं, यहोश्वा रंजीत रॉबिन मनिस्टी की ओर से, आप सबका में सुवागत करती हूं, और सचमुछ क्लिस्या, क्या आप जानते हैं, कि खुदावन की प्रेजन्स उसका आत्मा इस जगा पर मजूद है, कितने लोग विश्वास करते हैं, कितने लोग जानतें कि उसका सिंगासनी जगा पर लग चुका है, क्लिस्या उसका सिंगासनी जगा पर लग चुका है, तो आएं फिर अपने हाथों को उठाते हुए, उस तालियों के साथ खुदावन का सुवागत करें, उसकी आपमा का वेलकम करें, क्लिस्या, हालिलुया और सच मुझ क्लिस्या कितने लोग विश्वास करते हैं कि आज की टेस्टोमनी के दुवारा आज की गुवाहियों के दुवारा खुदावन मेरे भी जीवन में वही सेम गुवाहिया बनाएंगे कितने लोग विश्वास करते हैं सच मुझ क्लिस्या अगर आपके जीवन में विश्वास है तो आज खुदावंद आपके जीवन में कुछ खास करेंगे कुछ अद्बुत करेंगे क्लिस्या अगर विश्वास करते हो कि आज की गुवाहियों के दुवारा खुदावन मेरे भी जीवन में टेस्टमनी को बना चुके हैं तो निश्चे मेरा वि जितने भी लोग घर से प्रातना करके हैं मेरा विश्वास है आज खुदावन अपने दास को इस्तेमाल करके आपके जीवन में कुछ अद्बूत करेंगे जब आप अमेजिंग वह ब्लेस्ट टेस्टरमानिक गवाहियों को सुनोगे तो मेरा विश्वास है पी आज अपने हाथों को उठाएं स्वर की और लगाएं परमेश्वर की और अपने मन को और कहें परमेश्वर आज की गवाहियों के दुवारा आप हमें ब्लेस कर चुके हैं आज की गवाहियों के दुवारा आप मुझे समझ दे चुके बुद्धी दे चुके हैं जो में गवाहि यहाई को सुनों मेरे समर्मज में में बुद्Дी में आइ कहें कलिसिया लगाएं अपने मन को कहें परमेश्वर आज की गवाहियों के द्वारा आज आफ ही मीरे जीवन में को बना शुके हैं अगर आपके जीवन में कोई प्राब्लम में कोई हलात तान कि कहें पार श्रितीन का आतमा को खार दें आपने ढूठा जो amazing testimony होने के लिए जा रहे हैं जो आज हम सुनने के लिए जा रहे हैं कहें घुदावन आज की गुवाहियां के दुवारा आप हमें बड़ी गुद्धी समझ दे चुके हैं मेरे जीवन में आप testimony को बना चुके हैं कहें परमेश्वर आप सब कुष करने की सामत रखते हैं कहें परमेश्वर आप ताकत के घुदावन दो आप सामर्दी घुदावन दो अपने मुखों को भॉलते हो एकलिस्या अगर आप अपने मुखों को बंद करोगे तो फिर भुदावन से आप खुछ नहीं ले कर पाओंगे अगर आप अपने मुंकों खोलोगे तो भुदावन आप के लिए वो सब कुछ करेंगा, क्लिस्या क्योंकि वह आप जानते हैं कि वो भुदावन सब कुछ कर रहे हैं कि क्या रगता है ताकत रखता है ग्लीसिया वो सब कुछ करने की सम्मत रखता है ओ थैंक यू जीजस आज की गवाहियों के द्वारा आप इने सम्मत दे चुके हैं जितने भी लोग ओनलाइन मीटिंग को देखना हैं जा फिर बाग में देखें आज वो भी मांगें कि घुदावन आज की गवाहियों के द्वारा मेरे जीवन में भी वो गवाहियां बन चुकी हैं वो बड़ी से बड़ी गवाहियां मेरे जीवन में भी बन चुकी हैं लगाए क्लिस्या अपने मुख को खोले और इस शब्दों से उस घुदावन का धनेवाद करें और कहें घुदावन आप मुझे गवाहियों के साथ ब्लेस कर चुकें मेरे जीवन में वो गवाहि को बड़ी सी बड़ी गवाहियों को बना चुकें थाइंक्यू छीजस थाइंक्यू हाले स्वेड पावित्राथ और मांगते प्रभी एश्यू मासी के ना अमेन अमेन उठाएं अपने हाथों को क्लिस्या जोर से बोले जितने भी लोग आपने स्थानों पर बैठ जाएंगे सभी जन अपने स्थानों पर बैठ जाएंगे आज मैं आपको बताना चाहती हूं कि खुदावंद हमारे जीवन में सब कुष करता है आज खुदावंद आपके जीवन में वो गवाहियों को बनाएंगे क्लिस्या वो खुदावंद किसी का भी पक्षपात नहीं करता जानते हैं ना क्लिस्या क्या वो खुदावंद किसी का पक्षपात करता है बताएं क्लिस् आडबुत काम करें तो पाकियों के जीवन में ना करें वो पर मेश्यों वो सलबशक्ती मौनṃ गुदवन्द ऐसा नहीं है कि Eliasya वो कभी खीसी के अभी पक्षपात ख फिह करता वह सबी के झीवन में वही काम काता है जो आपके जीवन में 리ैस हाललुया और मेरा विश्वास है कि आज खुदावंद आपके जीवन में वो बड़ी सी बड़ी गवाहियों को बनाएंगे हालिलुया अगर कलिसे आपके जीवन में विश्वास है तो उसके अकलाम बताता है इबरानियों में लिखा है कि विश्वास के बीना उसे परसन करना क्या है अन होना है अगर आपके जीवन में विश्वास नहीं है तो फिर आप मांगोगी कैसे मांगत रहे और फिर होगा कैसे अगर विश्वास ही नहीं है विश्वास के साथ जब आप मांगोगे कोई भी आपके जीवन में घटी कमी जीवने में राइ के दाने के जितना विश्वात है तो फिर भी खुदावंद आपके लिए करेंगे हलिलुया इसलिए विश्वास होना बहुत जरूरी है जैसे विश्वास के द्वारा हन्ना को बच्छे की आशिश मिली वैसे ही आज भी आपको आशिश मिलेगी जैसे विश्वास के द्वारा जो सारा की मरी हुई कुकती विश्वास के द्वारा वो जीवत होगी क्लिस्या उसकी जो कुकती वो फ्रूटफुल होगी थी क्लिस्या तो अगर आपके जीवन में विश्वास है अगर आप विश्वास करते हो तक क्या खुदावंद आपके ज जो आप जाते हैं हालिलुया सचमच कलीश्या जैसे लिखाता है जो कोई उसे क्या करता है हुज शुड्ता है इसे पचाता है उसे उचा करता है क्लिस्या अगर आप खुदावन से स्ने करते हो तो वो खुदावन आपको उचा करेंगे आपको शुडाएंगे आपको बलेस करेंगे अगर आप स्ने करते उस खुदावन से, अगर आप प्यार करते उस खुदावन से, क्योंकि उस खुदावन ने भी हमसे प्यार किया, किया है न क्लिसया, उठाएं अपने हाथों को कितने लोग विश्वास करते कि उसने हमसे प्यार किया, और सच मुझ क्लिसया, उसने हमसे य हमसे किया है तो फिराज़ा आप भी उसे सने करें कि वो खुदावन आपको ब्लैस करें आपको शुडाएं आपको उचा करें अब हर रोज देखते हो कि कैसे खुदावन आपके जीवनों में बड़ी-बड़ी गवाहियों बनाता है कितने लोगों के जीवन में वह देंगे आपको बुद्धी देंगे अगर आप शुरीर में नहीं हो अगर आप शुरीर को तो फिर आप शुरीर की बातों पर मन लगाओगे क्योंकि खुदावन अपने दास को रोज इस्तेमाल करते हैं वो अपने दास के दुवारा कितनी बार हमें पर्फैटिक वर्ड द कि जैसे खुदावन ने इसे पीछले इस्तेमाल किया था उनके मुख से आया था कि जो बूड Wal उसे खुदावन डच्करने के लिए दा रहे हैं, उनको खुदावन चूने के लीज ह आ रहे है। और मैं मुझे नहीं पता कि आप में से कितने लोगों ने उस बात पर विश्वास किया जो खुदावंद के मुख से आई थी मुझे नहीं पता कि कितने लोगों ने विश्वास किया होगा अगर मेरा विश्वास है कि अगर आपने विश्वास किया होगा जतने लोगों किया होगा तो सचोप खुदावंद उन्हें शुएगा, उन्हें टच करेगा. Hallelujah. सचमुच, खुदावंद हार रोज अपने दास को इस्तेमाल करता है. उनके दुवारा हमारे जीवन में कैसे अद्बूत काम करता है कलिस्या इसलिए कलिस्या उससे सने करना जब आप उससे सने करोगे तो वो खुदावन आपको शुडाएगा आपको उच्छा करेगा आपको ब्लेस करेगा कलिस्या इसलिए कलिस्या आज वह शुरीर की बातों को निकाल दिजिए कि अगर शुरीरक रहो आत्मा जरूर करेगा. जब हमाघन में होते हैं, हमारा मन करते हैं, हम प्रेयर करें, हम वाइबल को पढ़ें, हम वचषन को सुनें. हलिलूइया! इसलिए अध्यात्मिक बातों पर मन लगाएं, अगर आप श्रीर की बातों पर मन लगाओगे, तो फिर आप आत्मा की बातों को कैसे समझ सकेंगे इसलिए हर एक श्रीर के कामों को आज निकाल दीजिए आज कहें खुदावन आप हमें आत्मिक बना चुके हैं आप हमें पवित्र बना चुके हैं मेरे मन को शुद्ध कर चुके हैं खुदावन का कलामब दिरागता है जिसका मन शुद है वह किसी देखेगा परमेष्वर को देखेगा आज कहें खुदावन कि मुझे आत्मिक बनाशी। चुक है कि मैं श्रील की बातों पर कभी मनना लगाँ। इसलिए मांगना क्लिसिया परमेश्व के दास के लिए मांगना क्योंकि वो हर रोज घंटों घंटों बैट कर हमारे लिए प्रेयर करते हैं हमारे लिए वो मांगते हैं वो अद्बूत वो ब्लेस्ट वचन हमारे लिए मांगते हैं जैसा वचन आप चाहते हो पी आत्मा का हाज गुदावन आप से बाचीत करेंगे, आज भी परमेश्वर अपने दास को गाइड करेंगे, आज भी परमेश्वर अपने दास को इस्तेमाल करेंगे, इसके लिए आपके लिए इसलिए मैं मेरा विश्वास है कि जब आज की टेस्टमनी होगी आज की गवाहिया होगी तो मेरा विश्वास है भी आज घुदावंद आपके जीवन में भी वो टेस्टमनी को वो गवाहियों को बड़ी से बड़ी गवाहियों का आपके जीवन में भी बनाएंगे ग्लीसिया आपके जीवन में भी वो बड़े से बड़े काम होंगे जो आपके जीवन में रुके काम है आज वो हर एक शेतान की जुक्ती आज के वजन के दौरा, आज की गवाहियों के दौरा हर इक शेतान की जुक्ती उख़ड जाएगी खलीस्या हालिलूया और इसलिए खलीस्या विश्वास करना मैंने आपसे पहले भी कहा कि विश्वास के दुवाराँ से परसंद करना क्या है अन होना है विश्वास होगा तो तब ही हमारे जीवन में वो काम होगे विश्वास के दुवारा हम सब कुश कर सकते हैं हालिलुया वो परमेश्व सब कुश करने की क्या रखते हैं सामत रखते हैं ताकत रखते हैं इसलिए श्रीर की बातों पर कभी मन ने लगाना वो आत्मिक बातों पर मन लगाना तो इसलिए आज के वचन को बड़ी चौकसी के साथ सुनना इदर उदर मत देखना पर इदर क्या रहा है उदर क्या रहा है आज के वचन को आज की गवाहियों को बड़ी चौकसी के साथ सुनना ताकि आपको समझ आई आपकी बुद्धी में वो वचन पड़े कि ताँ जो वो शेतान की जुक्ती आपके जीवन में वो वचन को चुराए ना, वो टेस्टरमनी को चुराए ना इसलिए बड़ी चौकसी के साथ, बड़ी ध्यान के साथ आज की गुवाहियों को आपने सुनना है आज के वचन को सुनना है और मेरा विश्वास है निश्चे खुदावंद आपके लिए सब कुछ करने की ताकत रखते हैं आज खुदावंद आपको ब्लेस करेंगे, हालिलुया कितने लोग विश्वास करते हैं पिए वो खुदावंद आज भी हमारे जीवन में अद्बुद काम करेंगे आज भी खुदावंद आपने तास के द्वरा हमसे बाचीत करेंगे क्योंकि सच्मुच क्लिसा उसकी ग्रेस यहां पर बहुत काम कर रही है वो आपको शूना चाहती है क्लिसा उसकी ग्रेस उसका विशेक आपको शूना चाहता है अपने मन को शूत करना अपने मन को दीन करना पवित्र करना हालिलुया तो सच मुच निश्चे मैं विश्वास करते हूं कि आज कोई भी जन से वापिस नहीं जाएगा आज हर एक जन बड़ी सी बड़ी आशीश को पाकर जाएगा आज के वच्छन के दुवारा आज के अरादना की दोरान आज के amazing blessed worship के दुवारा खुदा बंद आज आज आपको blessed करेंगे क्लिसिया आशीश करेंगे हर एक बिमारी से आज आपको शुड़ाएंगे कलिस्या हर एक प्राप्लम से हर एक बिमारी वहर एक हलाग आज आज आपके चीवन में उखर जाएगा कलिस्या हालिलूईया हालिलूईया राव कलिस्या आज की गवाहियों को सुनने से पहले हम बज़न को सुनेंगे परमेशों के अर्राधना में जाएंगे, अपने स्थानों पर हम खड़े हो जाएंगे, और खुदावन की पाक पुईतर वर्शिप में जाएंगे, अपने मन को लगाएंगे, मन की तियारी करेंगे, और आज के वचन के लिए, आज की गवाहियों के लिए मांगना कि खुदा चाले लुएगा झाले लुएगा झाले लुएगा जो हो ना सके उसे करना कोई करना सके जो उसे करना ये जल्वे है मसीहा के मुर्दों में सांस बरना ये जल्वे है मसीहा के मुर्दों में सांस बरना ये जल्वे है मसीहा के जो हो ना सके उसे करना कोई करना सके उसे करना जो हो ना सके उसे करना कोई करना सके उसे करना कोई करना सके उसे करना ये जल्वे है मसीहा के जल्वे है मसीहा के करना मुर्दों में सांस बरना ये जल्वे है मसीहा के करना ये जल्वे है मसीहा के अलेलुया सलाम सुना के बदल देता है ऐसा है मसीहा सब कुछ अच्छा कर देता है ऐसा है मसीहा ऐसा है मसीहा सलाम सुना के बदल देता है ऐसा है मसीहा सब कुछ अच्छा कर देता है ऐसा है मसीहा ये जल्वे है मसीहा के मुर्दों में सास बलना ये जल्वे है मसीहा के सब मुर्दों में ये जल्वे है वे जल्वे है अच्छा कर देता अच्छा कर देता है अब नीस का वहां पे दोर न चलता जहां जहां वो जाए जहां जहां वो जाए बदले रुक तुफानों के वो जहां जहां भी जाए अब नीस का वहां पे दोर न चलता जहां जहां वो जाए जहां जहां वो जाए बदले रुक तुफानों के वो जहां जहां भी जाए ये तु जहां जहां भी जाए ये तु जहां जहां भी जाए ये जल्वे हैं मसीहा के ये जल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांस बर्णा ये जल्वे हैं मुर्दों में सांस बर्णा ये जल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांस बर्णा ये जल्वे हैं भूल देता है अत्मानों को जब भी हाथ उठाए रूपी बारिश कर देता है जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए रूपी बारिश कर देता है जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए ये जब भी हाथ उठाए ये जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए जो हो ना सके उसे करना कोई कर ना सके जो उसे करना कोई करना सके जो उसे करना कोई करना सके जो उसे करना ये चल्वे हैं मसीहा के ये चल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांसे बना ये चल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांसे बना ये चल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांसे बना ये चल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांसे बना ये चल्वे हैं मसीहा के मुर्दों में सांसे बना ये चल्वे हैं मसीहा के उर्दों में इसास बरना ये चल्वे है मसी आखे कर दो जर्दों में इसार्माओ थार्द में इसार्माइ Bareी, ऑγ भूल देता है असमानों को जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए वो जब भी हाथ उठाए रूखी बारिश कर देता है रूखी बारिश कर देता है जब भी हाथ उठाए यह जब भी हाथ उठाए खूल देता है असमानों को जब भी हाथ उठाए जब भी हाथ उठाए रूखी बारिश कर देता है वो जब भी हाथ उठाए ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ कोई कर ना सके जो उसे कर ना कोई कर ना सके जो उसे कर ना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में सांस बलना ये जल्वे है मसीहाँ के मुर्दों में साथ बरिना ये जड़ में है बजीवा ये जड़ में है बजीवा ये जड़ में है बरिना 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 ये मुर्दों में सांसे बरिना ये जल्वे है मसीहा के मुर्दों में सांसे बरिना हुआ ये जल्वे है मसीहा के जो हो ना सके उसे करना कोई कर ना सके जो उसे करना जो हो ना सके उसे करना कोई कर ना सके जो उसे करना ये जल्वे है मसीहा के ये जल्वे है मसीहा के मुर्दों में सांसे बरिना हुआ ये जल्वे है मसीहा के हाललुए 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 आज के दिन के लिए रľवान के लिए सु गवद्श कतरने बात करें कne ऐबात करें दिल से अपने जीवन से खुदबन को है महीमा दे अपनी जीवन से और मांगे के पर मेशन आज जितना भी मैं वचन सुनू आज जितनी भी गवहया से भीवा सुनू खुदावन से मांगो के परमिश आज मेरी जीवन की बड़ी अशीश और शुटकारे का कारण हो मेरी बड़ी अशीश और शुटकारे का कारण हो आज इत्ती में गवाण्या को सुनने के बाद मेरा जीवन सेम ना रही मेरा जीवन बदल जाए खुदावन आज की गवाहियों के दारा परमेशाब भी मेरे चीवन में बड़ी गवाहियां को बना चुके हो, मेरे सारे बंदरस्ते खोल चुके हो, मांगे मांगे खुदा से, दिल की गहराईयों से मांगे और धनेवाद करें के परमेश, मांगे खुदा से, क्या जितनी गवाहियां सु थीस की तरी जीवत गवाईयों को तेरी जीवत वच नो को कुराने न पआएं। जुराने न पाएं दन्यवाद करें परविश्रका फिर से दिल से दन्यवाद करें और खुदावन को दन्यवाद करें और सरुष्रक्ति इमान परविश्रका और उस पावित्रात्मा का दिल से जोर से स्वागत करें स्वागत करें जोर से एमेन हालेलुया हालेलुया खुश्यों सब सबको जय मसीगी मैंने का सबको जय मसीगी तो आज भी हम खुदावन के बड़े कामों को सुनेंगे कि जपरम emeer हमारे साथ रहकर हर दिन कर रहा है और हो किसी का भी पक्षपात नहीं करता हैं कि वह सर्षक्तिमान परमेश परमेश किसी अपत फाथ नहीं करता है वह सभसें में करता है परवाइबल हमें ये बताती है कि परमेशत तब तक वो काम नहीं करता आपके जीवन में जब तक आप उसे कराने के लिए त्यार नहीं हो जब तक आप उस काम को लेने के लिए परमेशत के साथ त्यार नहीं हो जब आप त्यार होते हो तो परमेशत त्यार होते हैं ka amin hallelujah आप कर आसमीř हम पर मिर्शक के जीवत कामों को सिनी गे और मेरा विशांस है आज की गवायां आपको बड़ा ब्लेस करने वाली हैं आपके जीवन में भी बड़ी गवायां बनाने वाली हैं और सो आपके जीवन सेमने रहेंगे अमें आलिलुया तो सब बैठ चाओ अपने इस्तानों में अपने जगे पर अराम से सब बैठ चाओ और सुनो अज की गुवाईयों को बड़े मन से सुनना दिल से सुनना मेरा विश्रास है कि आज की गो़हि денег को सुनूने के बाद आभ भी इपनी गवाही देने के लिए त्यार रहोगे आमेल क्यों प्रमेश्यापसे प्यार करता है है क्या करता है परमेश्यापसे प्यार करता है और मेरा विशाहंस ऐसे आज खुदावन आपको इन साब बातों की समझ दे चुका है आमें मैं अच्छ अंगिकार करता हूं अब के लिए कि हर बंदा आज परमेशे के जीवत कामों को समझ चुका है आमें तो ठीक है हम गवाईयों को सुनेंगे गवाही एक जीवत वचन है जीवत वचन जीवत वचन जैसे हम मति मरकष लुका यहना में पढ़ते हैं जो इश्व मसी ने काम किये तो सेम उसी तरह से आस भी वो प्रबू हमारे बीच रहकर हमारे साथ रहकर क्या कर रहे हैं आमें तो ठीक है बताई शुरू करें हालेलुईया हालेलुईया हम साब परमेश्र का बहुत सरा थनिवाद करते हैं आज की बड़ी गवाईयों के लिए मैं परमेश्र का बहुत सरा थैंक्स करते हूं और सच में मेरा विश्वास से कि जो ओन लाइन है और जए जगा आज की गवाईयों के द्वारापार में शुरू आपको बहुत सरा ब्लैस कर चुके आमें तो सच में क्ली सिया माज की फ़र्ष्ट गवाई को सुनेंगे जे सिस्टर का नाम गुर्पृत कौर हैं और जे नभी बुर गाओं के रहने वाले हैं और जे सिस्टर की गवाही ज डी्षट से नहीं अस्थे कि अधारी के गवाते हो गया थे इन्होंने किसी से विस हजार प्या उदार ब्यास पर लिया था और जिसके एक आरण जे बतारे कि इनसे मंत्रा प्या हुत परेशान उचुके थी। और क्योंकि इनसे ब्यास दिया नहीं जा रहा था और 40,000 पया हो गया था और जैसे परेशान थे क्योंकि इनसे पैसे दिये नहीं जा रहे थे कुछ मीने हो गये थे कि इनके हस्मेंट के पाउं में चोट लगी थी और जिसके कारण वो काम पर नहीं जा सके और जिसके कारण जी काफी परेशान थे और जिस इस्ट्रे जब भी संगती में आते थे इन्होंने बता है कि जब प्रभु के दांस तुख्यों विमारों के लिए प्रात्ना करते थे तो जब भी प्रभु के दांस के मुख से वर्ड आता था कि जो लोग करजे के बोज में परमेश्व उन्हें अजाद कर चुके तो यहसे ही जे मीटिंग को अटेंड करते थे और हर समय जे विश्वांस करते इस वर्ड को रिसीव करते थे कि जो 40,000 पिया का हमारे करज है परमेश्व आप उतार चुके हो और जैसे जे धनेवाद में बने रहे और जे सिस्टर बता रहे कि परमेश्व ने जैसे जिन्होंने 3 नवंबर की मीटिंग को अटेंड किया और जे बता रहे कि इन्होंने लोन भी अप्लाई किया था 30,000 का पर वो भी इनका अप्लाई नहीं था हो रहा जिसके कांजे और भी परेशान हो चेके थे पर जैसे इन्होंने 3 नवंबर की मीटिंग को अटेंड किया और प्रभुकी अदास जब दुख्यों बिमारों के लिए प्रात्ना का रहे थे और जैसे प्रभुकी अदास के मुख से प्रफेटिक वर्ड आया कि साथ दिन में जो बहुत ही परेशान है जब कियसे भी प्रॉब्लम में करज की जाँ पैसो की तो परमेश्वर अजाद करने वाले तो वो गवाई के साथ खड़े होंगे और जैसे इन्होंने उस मीटिंग को अटेंड किया था और इस वर्ड को इन्होंने रसीव किया और पहले हम इस वीडियो क्लिप को देखे है इस साथ दिन में एक ख़ती में परमिश्वर आपको हर बात का उत्तर देगार आप बड़ी गवाणियों से खड़े होंगे आप बड़ी गवाणियों से खड़े होंगे मैंने जानता आपको क्या प्रब्लम है आपको कौन सी बिमारी है आपको कौन सा गुर्प करूप है आपकी बड़ी में किस परेत्रांकी परिशानी है आप किस चीज से आप परिशान हो पैसुसे हो जा किसी और चीज से हो नशे के कारण परिशान हो दुष्ट आत्मा के कारण परिशान हो पर वो परमेश्व सर्व शक्ति मान है जो अपना वचन आपके लिए भेज कर आपको शुडाता और बचाता है मैंने का जो अपना वचन भेज कर वो आपको शुडाता और बचाता है इस वर्ड को रिशीव किया और जह धनिवाद में बने रहे और जह बतारे जो 30,000 का इनको लोण पास नहीं हो रहा था पर मेश्व ने इनके रस्ते को खोल दिया और इनका लोण जो पास तो हो गया पर इनके जो पैसे तो वो 40,000 थे इनको 30,000 तो मिल गया था पर जो बतारे कि जो परेशान थे कि जो पैसे उन्होंने उनको देने थे वो 40,000 तो इन्होंने परमेश्र किया गए फिर प्रातन की कि परमेश्र आप सब को जानते हो और जैसे हम उन्होंने 30,000 दे और 10,000 हमें कुछ समय बात दे देंगे और जो आप जानते हों सब कुछ जैसे इन्होंने परातन की और जब वो लोग इनके घर में पैसे लेने के लिए आते थे पहले बहुत परेशान होते थे और जैसे उन्होंने इनके घर में वो पैसे लेने के लिए तो उन्होंने इनके घर की कंडिशन को देखा जो इनके हजब पटारीके जैसे उन्होंने ऐसे बोला इनोने अहीं ने बहुत ही पंपी पारमेश्ड कादनेवाद किया कि सच में पारमेश्र आप हमारे बोज को आप ऐस प्रे जानते आप दुनिया दे, ये ना आफिरा लेनाए.. मैन। जो कुझ जाहिए, मैं यane ये सुनूर कहनाए.. मैम जो कुझ जाहिए, मैं ये सूनूर कहनाए.. सुनो, चुनो सब.. प्ले मैं ये सु महारे है.. इतनों को संभवाई किया सबको मिया है खो अजस को है क्या हो गैयनकी पर इनके हस्बेंट के छोट लगने की कारणि मैं और क्शा के हैं कैस वैंज करना की पाऊंशन मुआ है को अ क्योंकि चोट लगने की कारण पूं कम से कम कितना टाइम हो गया उन्हें घर में बैठे वी कितने एक महीना जादा चो चार महीने और अभ डाउने ऐसे पर पर रहे वह काम करने वाला तो कैसा गुजारा गया मुश्कल है तो जिसके कारण इन्हों कहीं से 20,000 प्या करश लिया और उसका कितना होगिया 40 क्या हो गया ? 40 हो गया 40 औह अब इनके पास पैसे नहीं है कि यह साथ-साथ उसका व्याज दे। क्या दें तांके वह इन्हें तंग न करें जब उनका व्याज बढ़ता अगया बढ़ता गया तो जिस मालिक से इननों जिस से भी पैसे लिए वो इनने बोल रहे हैं कि नहीं आप हमारे पैसे दो अब वो बोल रहे हैं कि हमें 40 कठा चाहिए क्या चाहिए और ये इस वज़े से बड़े परिशान से इन्होंने अपनी बुद्धी से बहुंद जगा पता किया पर कुछ भी नहीं हो रहा था बोलो कि अपनी बुद्धी से बहुं सारे लोगों के पास गए क्यों जे गए के न मेरे मुंग से प्रोफेटिक वर्ड दिया यह तीन तारी थस्टे के मेटिंग मैंने श्पैशली उस दिन लोगों को कहा था कि सब आना क्या ना सब आना परमेश आपको आपके चीवन में भड़े कामों को परकट करेगा क्योंकि परमेश का कोई टाइम नहीं कोई भी समय न कि बुलो क्या ही कि यह बहुत जरूरी है अगर आप आत्मा में हो तो फिर आप त्यार हो कि जैसे बाइबल में लिखा कि समय समय क्या रो त्यार रो तो यह उस मिटिंग में आए मैंने श्पैशली बोला था सबको कोई बात नहीं है आप शुट्टी करके भी आ जाना परमेश उसका फल देगा क्या देगा परमेश उसका फल देगा कि समझा रही है तो इस दिन परमेशन ने मेरे मूझ से यह प्रॉफेटिक वर्ड दिया क्योंकि ऐसे नहीं है को चीज के लिए मैंने कोई त्यारी किया बस परमेशन में मन में अपनी सुविच्छा को लगाया और जैसे मैं यहां पर प्रपट प्रात्ना कर रहा था तो ऐस है और 広धा थे खोड़ावन ने कहा कि साथ जीन में क्या उगे सब के 30,000 प्यां देने का क्या कहां कि हम 30,000 आपको दे देंगे अब 30,000 तो मिल गया पर है कितना था 40 तो नहीं नहीं अपनी बुद्धी से सोचा कि चलो कोई बांदी उनसे यसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हम जल्दी वो भी दस दे देंगे पर जब लेने के लिए इनके घर आये तो इनके घर की कंडिशन और इनके पती की जो कंडिशन थी आप दिखाओ वो फोटो दिखाओ अब फोटो दिखाओ उसको इनकी हस्मेंड में जो प्यार के छोट लगी है को तो आप नियां दिखाओ जैसा भी है तो ठीक है लोके तो अभी इसमें आएगा देखो सब अपनी स्क्रीन में देखो सब लोग स्क्रीन में देखो पैर का क्या लोगा यह पूरा उपर से पैर की पूरी चंबडी उतर चुकी है पूरी नाडे नजर आरे है नियुक्त के जान से देखो देखो पूरी उपर ली चंबडी कहत्म है सारी वो पैर की नाडे नजर आ रही है छब दियान से जब उननोंने ऐसी कंडिशन देखी तो उनलिकाँ आप ऐसा करो अब जिरफ हमें कितने देदो 29,000 देदो इनके पास तो 30 ता तो यह सोच रहे थे 10 कहीं से लेंगे पर उन्हें कहां कि उन्हें कहां जिनके 40,000 जो इन्हें बहुत तंग कर रहे थे पर जैसे जब लेने के लिए और उन्हें देखा गर की कंडिशन के पती को तो वो कहते अब 28,000 क्या देदो 28,000 समझारी ने अब कितने उस वर्ड को response करने से उस मीटिंग में आने से कितने की बजत dau हुई कितने की बचतु यह रइा कि Final key कि अधरिए सब के वाजनिया रहीं सब नहीं पता लगा कर सबनेनिस नहीं कुर है कि कि इंचे वाज आने कितने की बचतु यह ऀंफे देशन हचऱू मालो अगर एक आदमी सरकारी जोब करता है किया करता है तो मालो वो 30-40 हजार लेता है मैं कहतों 50 भी लेता है तो 50 हजार से उसकी एक दिन की दिहारी कितनी होगी कितनी होगी में बी कि 15 प्लस ना कि 15 प्लस पंद्र प्लस होगी तो सुनो मैं 50 जार पे दो अगर सरकारी को जोब करता है बाखितो काम करने वाले हैं अपना कोई दुकान का को कैसा को कैसा भी हां कोई 50000 कैसे भी अगर कोई काम कर रहे हैं तो वो तो भी एक निन में 12 thousand पेतों निनना कमा सकते यही चीज है अब जिसके पास यह समझ है बोलुक्य आएं बोलुक्य तो परमेश्य उसके लिए फिर बड़ा इंतिजाम करता है किया करता है अरे यही चीज है परमेश्य कभी भी आपके झीवन का समय कि अगर आप उसे समाद देते हो तो परमिश्य उसका फ़ल देता है कि यह देता है उसका फ़ल देता है जैसे इनको मिला अब जह मेहनत से 12,000 प्या कमाए तो कितना किती कि मेहनत लगई कि बताव मूझे असान अगर मैंलो वो और वो जिन से पैसे अठाए है अगर वो कहते है में 40 चाहिए अब इन्हें तो 12,000 पर चालिस पूरा देना बढ़ेगा न समझा रही है 12,000 पर एक मेहनेती बंदा कमाई तो मेहनेत तो लगेगी कि नहीं लगी लगती कि नहीं लगती है पर ये बड़ा काम किस ने कर दिया तारीब करोज भारुशक्ती मान पाद मिश्टाइब ना करिपर वा किसे गल्दी और रख़गर हर रख़गर हर रख़गर रख़गर हर रख़गर हर रख़गर सेस्टर का नाम जोती है और जैनती पूर के रहने वाले हैं और इनकी बेटी की गवाही है जिस्तर अलें कि फंसरा दिन हो गया थे इस बेटी की चूहों पर गड़ गया था छिसके कारण जै बहुत जड़े रोती थी इसको बहुत ज़ले होती थी और जे सिस्टर बता रही कि वेैं बहुत ज्यादा मैडिसिन प्लेकाल होती पर कोई भी फर्क नहीं पड़ा था बहुत जड़ा रेश्य से वह घर घंविशंगा था और बता रही कि जो बैट左 कि आ但 उटस Science को बहुत जाधी प्रब्लम थी और जिसके कारण जे बहुत ही परेशान होगे थी 15 दिन से और जैसे जे सिस्टर पिछले संडे मीटिंग में आये और जब प्रभु के दास दुख्यों भीमारों के लिए प्रात्ना का रहे थे और जैसे प्रभु के दास के मुख से वर्ड आया कि जो छोटे ब प्रणी रही और एक हवते में वो जो गड़ बहुत जदा रेशा से बढ़ा था वो पूरी तरह से सूकना शुरू हो गया और रेशा भी निकल गया नहीं तो जी बहुत जदा रोती थी और आज परमेश ने इस प्रावलम से इस बेटी को पूरी तरह से फ्री कर दिया हम मेरी परना बता रहे कि इनन्हों ने बावासीर का ऑप्रेट करवाया था और जैसे इनको ऑप्रेट होवा था डॉक्टर ने कहा था कि ऑप्रेट होने के बार देड़ मेने तक आपको त्युले ट्राइं ब्लड आएगा और जिसके कारण आपको खून की भी कमी हो सकती है और जी इन्होंने तीन वंबर की मीटिंग को आउनलाइन अपने घर में ही अटेंड की थी और जैसे प्रभु के दास के मुक्सित दिर्फ और फैटिक वर्ड आया कि जो किसी भी प्रॉब्लम में बीमारी में तो आज वो परमेशन साथ दिन में उन्हें फ्री करेंगे और पहले हम इ परमेशन आपको हर बात का उत्तर देगार आप बड़ी गवाणियों से खड़े होगे आप बड़ी गवाणियों से खड़े होगे मैंने जानता आपको क्या प्रब्लम है आपको कौन सी बीमारी है आपको कौन सा गुप्त रूप है आपकी बड़ी में किस परेत्रां की पर थे लीषानर आउं पर्वोपर में शर्वशक्त इमान है, जो अपना वचन आपके लिए भेज कर आपको शोडाता है, मैंने जो अपना वचन भेज कर वो आपको शोडाता और बचाता है ओर जिवातारहें कि जब इन्होंने तीन मंबर को अपने गर में आउलाइन मीटिंग को देखा उस दिन इनको फर्स टाइम है जब अविश्वास करते हूं जो वर्ड आपके दांस के द्वारा मेरे लिए आया है कि जो भी बीमारी है किसी भी तरह की है और आज परमेश्व आपको साथ दिन में फ्री करेंगे और जे बतारे इन्होंने रिसीव किया कि में बिल्कुल भी ब्लड नहीं आएगा और परमेश्व आपका बल और आपकी सामर्थ मुझे में काम कर इस वर्ड के दुरान उस समर्थ के दुरान आज परमेश्व आपको पूरी तरह से संभाल कर रखा अजिप प्रॉब्लम सीनुको फ्री कर दिया है इस गुवाही के लिए जिपार्मेश्र के दासकों परमेश्व का पहुं सारा थने वात करते हम सब तारीफ करिंगे के इसलिए मैं कहता हूँ के इसलिए मैं कहता हूँ के जब भी परमिश्य आपको ऐसा वर्ड देता है जो तो आक्मा में तो वो रसीव करते हैं और धन्यवाद करते हैं क्या करते हैं धन्यवाद करते हैं उन्हें मन से उस दिन रसीव किया कि यह वर्ड मेरे लिए क्या है शोटी बात नहीं कि डॉक्टर बोल रहे हैं कि अभी देड़ महिना अबको क्या आएगा गलाड आए गया गया क्योंक्व प्रेट हुआ है क्यों अप्रेट हुआ है अब जैसे यह उस दिन विशास से उस वर्ड को एसी तरह से तीन तारीक से आज कितनी है 27, 27, कितने दिन होगे पूरे, 24, 24, 24 दिन होगे, 24, कितने दिन होगे पूरे, 24 दिन होगे, पूरे, एक भी दिन नी दोबारा बलड आया, एक भी ते, समझ आरे न, और ये, आप क्या सोचते थे, जब ऐसे डोक्टर ने, मैं आपके मन में क्या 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 लाते थे, कि मैं थोड़ा बताओ, जैनल रफार जैनल जैनल चैनल दोक्टर ने कहां कि मल इतनी क्या हो जाएगी, कमजोरी आजाएगी, कि कैआपको बलर्ड फिस्टे खून चढाना पड़ेगा, हां जी, समझ आ रही है पर देखो वो जिस परमिश पर अवशास करते हैं वो कितना सरवशक्ती मान है वो लोग है कितना वो सरवशक्ती मान परमिश है और जैसे वो इस दिन इनों ने वर्ड को सीव किया कि परवू यह मेरे लिए उस दिन से लेके आज देख। पूरे 24 दिन होगे को जरा सा भी हाँ कोई ब्लड नी कोई कुछ नी बोलो क्या है कोई कुछ नी है सुनों अब यही चीज है बोलो के यही अंतर है यही फरक है कुछ लोगों के जीवन में जोवशांस से उसको लेते नहीं है क्या नहीं लेते क्योंकि वो वच्छन किसकी और से आया था किसकी और से आया था अगर उसकी और से ना होता तो फिर वो काम कैसे करता समझा रहे हैं अगर उसकी और से आया तो हम सिर्फ इनकी गवाईया नहीं ह कितनी गवाहियां सुन लिए हमने उसी मीटिंग के वर्ड की एक कोई सुनी है कितनी गवाहियां सुनी है इसलिए जब भी परमेशन अब के लिए असे करता तो धिल से उसे ग्रैंग करो और दधेवाद करो कि परमेश्य ये मेरे लिए और यस खुदावन्द आम में लिए कर ने गर चुके हो तो शुके हो अरे सुनुआ एक चीज आपको बड़ी बताता हूं सिर्फ डेड महीना रख्पने सिर्फ बलड आना जग तुबारा से यह चीज निया कि अभिस्जा आपको फूरल चडाना बढ़ेगा यह यह बात निसर अरे अगर आको बलड आता तो उसको ओर आनसे इनको तकलीफ उती ने दर्दो होनी ती जिससे परमेशन ने खून तो बंध हुआ हुआ पर उस तकलीफ से भी बचाया क्या बचाया अगर वुट आता रो तो उससे दर्दो होनी थी तकलीफ होनी ती और उसे भी परमेशन ने पचाया इसलिए इस बड़े काम के लिए इस बड़े कौवाही के लिए खुचलन का दोनों हाथों को ठायर कर जोर से जोर से जोर से श्यद्धध़ निद्ध़ भाई ओदे नाम दिते यसो मैं नुछंगा करहा अजिते लोग बिंबार हैं, अपने हाथों को उठाओ प्यान जितने लोग बिंबार हैं, सब बिंबार हैं, हाँ? जितने लोग बिंबार हैं, अपने हाथों को उठाओ。 उठाओ, अपने आठों कौ साथ। YAS KUD спасибо मैं घोष्णा करता हूं इस बात की मैं खोछ न करता हूँ khudamand इस बात की कि सीम खुडा इस क्रीस के साथ आप इने शुचुक आँ आप इने भी शुचुक आँ शुचुक आँ khudamand Right now in the name of Jesus in the name of Jesus हीलो जाओ मैंने का हीलो जाओ छंगे हो जाओ येशु के नाम से Amen Amen Hallelujah ऐसा हो चुका है मैंने का हो चुका है अगर अपने धमदार से उस वचन को घ्रैन किया है तो फिर हो चुका है Amen है हाँ नेस्ट पताई है और भी कुछ बताना चाहते है ठीक है कि मेरे वला है कि मैं जदो आपर एड़कर वाक आई लूँ कि मेरे प्रा कोई पता लानुगा है यहाँ अधर केंदी आके में ओतेन करमा वारा वारेका जिद्धन तराजी में तरी पुट्रह जूड़िवेच पंचूंगी अज मैं बड़ी कोश्या है कि में रादी दीन्या-अधर जाह के सुष्एर्ण में तरी प्रेघ्टे अभीजर वे पहुंचूंगी यह तेको जिसको कि परमेशा सिप्यार है औभ Ronkeip किसे एक माता पित अपने बच्चों की क्या करता है चिंता करता है जिसको परमेशन से प्रेम है क्यों नहीं करेगा हूँ बोलो किया क्यों नहीं करेगा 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 नहीं करेगा अब जो आता ही महिने बाद है इनकी तो मजबूरी बन गी क्या बन गी है विमारी के क इससे पता चलता है कि वो कितना प्यार करते हैं परमेश्व से बोलो कि जो भले अच्छी है अपने कामों में व्यस्त हैं एक दिन भी परमेश्व को अच्छी धंग से वो देते नहीं है बोलो कि इससे पता चलता है वो कितना प्यार करते हैं पर इससे पता चलना है कि यह आज ये बहुत खुश है बोलो क्या है ये बहुत खुश है कि आज मैं फिर से प्रभू की हज़ूरी में हूँ शेतान ने हलात दो लेकर आया है शेतान इसलिए बाईबे में लिखा दर्मी जन पर हलात आएंगे पर रहेंगे नी सबसे बड़ी बात क्या है देखो ऐसा नहीं कि परमिशने काम नहीं किया सबसे पहले ये बात है बोलो क्या है जिस चीज का इन्होंने अपरेट कराया है बोलो क्या है ऐसा नहीं है कि परमिशने वो काम नहीं किया क्या नहीं किया तो अब यह सोची कि मेरा तो काम हुआ निए तो मैंने किया करना वहां पर जा कर है तो मुझे चंगा किया नहीं हमारा रिस्ता सरुछ शरीर से नहीं है आत्मा से लो थे बीड़ील मेरा तो ये काम किया नहीं प्रभु नुत है आप मैं जाकर वहां पर समझा रही है यह उप्चाहिन का प्रेट भी हुआ बोलो के एक दिन भी मैंने देखा इन्होंने अपना मन ने खराब किया प्रभू से के प्रभू मैंने तो इतना विशास किया यह बहुत लम्मी समय तक अपनी तकलीप में परमेश्य के साथ खड़े रहे बने रहे कि परमेश्य मुझे क्या कर चुका है पर कुछ चीज़े देखो परमेश्य के लिए हम जानते हैं कि कुछ भी कोई भी चीज बड़ी तो नहीं है पर कभी कभी क्या है मैं आपको पाइंट बदाता हूं क्या होता है कि कभी कभी परिमेश किसी के जीवन से कुछ आपको अलग कुछ सिखाना चाहता है क्या सिखाना चाहता है आपको कुछ अलग चीज से खाना चाहता है जैसे इनके जीवन से परिमेश ने आपको सिखाया अगर इनकी जगह कोई और होता तो शायद वो यहां पे न होता है आपसे वो शरीर में होता होका है मेरा तो हुआ नहीं है अब एकस प्रेट भी हुआ फर पर इहें को खुदा के साथ यह प्रेचर कर देखर करते कि लुए हमें अगले करते थे तो यह दूसरूं के लिए का लिए हाही है और यह प्रिकम का यह प्रेम कि वो समझे है वोलो के वहां से जो श्रीरिक लोगो थे जो सिर्फ काम तक सीमौत होती है वो कहते मेरा तो हुआ निए अब मैंने क्या करना जाते हैं इसलिए बाइब में लिखा पर मिश्ण इनसान को कहा तेरे वचारों और मेरे वचारों में अकाश अर्प वि प्रित्वी का जितना अंतर है तेरे बचारों मेरे बचारों से इसका प्लैन में कि समये अगर मुस्के प्लैन में उसकी जोस्ना में जीएंगे तो आने वाले समय में उलोग ये कुछ 숨के जीवन से परमेशच करेगा लोक में मिफाल देंगे है कि अक जीवन की मिसाल देंगे दारीव करें जोर से जोर से जोर से या कई बाती है चल्दी करो हालेलोईया तुझे सिस्ट्र का नाम शिंदर है और जे मुदल गाउं के रहने वाले हैं और जे सिस्ट्र के गवाही जे बतारी के डेड़ मीना हो गया था इनके राइट सर पाउं की जो उंगली है उसमें काफी जखम हो गया था और जो रेशिय से बरा हुआ था पहले मुझे पिक को देखेंगे और जिसके कारण जो इनके उंगली में जखम था जिसके कारण जे काफी परेशान थी क्योंकि इनको चलने भी भी काफी प्रॉब्लम थी और जे बतारे कि जो इनके आजपरोर्ज के लोग थी वो इनको कहते थी कि जे काक लग गया है जो कि जे सही नहीं हो रहा और जे बतारे कि इन्होंने देड़ मीने तक मैडिसन भी खाई पर कोई भी फरक नहीं पहर रहा जिसके कारण बहुत परेशान हो चुके थे और सिस्टर बता रहे हैं कि संडे थर्स्टे की मीटिंग में भी आ रहे थे और जब भी प्रभु के दांस प्रातना करते थे उस समय यहीलिंग वर्स को रिसीव भी करते थे पर जो जखम था जो ऐसे रेशी से बरा हुआ था इनको संडे परातना की और जैसे इनको तसाहीत किया गया दनेवाध किया यह अदो ने और आज पर मेश्ले इस प्राब्लम से इनको पूरी तरह से फ्री कर दिया जखम पूरी तरह म को अजाद कर दिया इस प्रावलम से हम सब तारीफ करेंगे करेंगे कलेसिया तो इसको हिंदी में से बहुते साप का थू ऐसे हाँ है सबस्क्राइब को एक लगना किया लगना कख तो जिसे वो लग जाता है मेडिशन से फिर क्या नहीं होता है और है उसको जिसको यह ऐसे होता है इंको फूछो कितनी इस तकलीप आपने अभी पिक में देखा न है किती तकलीप थी कितनी दर्ग रहती थी अराम से खाते पीते सोते थी आपके जैमसी पूरी रात क्या है सोनी बाते थी तस तस की तो कभी-कभी सुने में मुनुष्को नॉर्मल लगता है क्या बनों हां जी पापाजी गलीवाले लोग लेगे मतला एदेते कि यो मन का वजरा मन का लगाओ हां जो तो पूरी तरह किसमें बलो किया जो पूरी तरह किसमें काट लगा जो पूरी तरह किसमें परमेश्य में वो कभी ऐसी चीज़ें करेगा क्यों कि साप को बनाने वाला कौन है था थापको बनाने या को नहीं हम ऐसे नहीं कर तो मैं एक जो नहीं करता है ृप वह पूरण बहुसा नहीं रगते के निल्गते कि नहीं परमेश को महान है वो सरोषखती महान है अगर वह मन का जो किसी पेड के ऊपर आप्र है शायद हो लगती है पेड कोई लगते हैं न तो उसपेड को किस ने बनाया होगा वी बताओ मुझे पुस्सेल को किसने बनाया अप्त्पति जब पड़ते उका ध्याए में तो सारा कुछ किसने बनाया आपके पास अभर टी एंधर बीचिन यह तीमान परमेश्व पार जिसने सारा कुछ बनाया ऑफ है बहुत के पास यह सब्मज है यह बुद्धी दो succession घूम लगाओ गया लगया चुच्छोछ फिर से नंसके dignity लिए है किया होग एंच इसले शुम्सिने का जो हाल पर हाथ रखर जो पीशे देखता है है वो अभी मेरी योगनि है क्या निया मेरे योग है अभी मेरे योगनि अबहुत कुछ लोगों ने चाहां पर यह बने रहे तकली थी किने कितने दिन यह अला आगा मेना दो मेने रहे थे जिस दिन मेनो एथो दी सेवादा संदेश गया के इस चाननिया फट गें आए चलाई गरनी जब ये अच्छ तो तब तक संदेश गया ते मेरे पैर्च बहुत जरी दर्दी ते मैं कोई भी उस दिन दवाई खाके नहीं हमें मैं तो नंगी गेठ ते मैं प्रत्न की दी के परमेशव तो मिन्हों राम देच चुका ते मिन्हों मतलके राम उसस दिन तो ही मिजूकर अब अपने पर अब करें थे प्रशक बोले उसकी सेवा भी आजहा करें हाoud का करें अब ये अगर ये तकलीप में भी उसमें आए दरती क्योंकि ये पछली दिनों आशेनले में जब तेस हवा के काह रहीं ए सारा ये चाननीय कि ये सारा टेन beef और तैटलीप याइ क्लिए वसी हालत में यह आई क्योंकि सूंव्चिण का काम करते हैं तो हमने पूचा तो कि अहां यह कैते कोई नहीं कर लेंगे उसी हल उसी तकलिफ में आए मैं उसे हाल ची आगी और जब कोई इंसान फिर फरमेश के लिए ऐसा कुछ करता है बड़ी कोशी नाला आई तो फरमेश फिर कुछ नहीं करता है इसलिए आपके सामने यह खड़े और गवाही दे रहे है जोर से तारी कुरो जोर से जोर से जोर से ना गुटी उते ना डॉले आते मैं कोई दवीद ना बन गाहा इसोच के सची बड़ी खुश हुं दिये के मैं ये सुमसीरू मन गाहा के सची बड़ी खुश हुद दिये के मैं ये सुमसीरू मन गाहा हालेलुया इस प्रदर जी का नाबर रिमेश है और जे पोई गाउं के रहने वाले हैं और इस प्रदर जी की गवाही जे जे बतार एके चार मीने होगे इनके गर के जिस्ट्री के कागस थे और जे बता रहे हैं कि वो इन्हों मिल नहीं रहे थे और प्लस उसके साथ इन्होंने क्नियो प्लाट भी लिया था और उसके भी स्टाम पेपर्स थे क्योंकि इन्होंने बताया कि कुछ पैसे इन्होंने दे दिये थे उस प्लाट के कि अभी देने वाले थी और जो कि इस टाम पर लिखे थे और वो भी कघस रिजिस्ट्री के जो कघसे उनके साथ ही थे और चेआया कि पसक्ति की चार मीने उन्गे फ़ी труд ने जुद लिया शरु आपर कहीं पूरन सचाई को नहीं थे जाते और जैसे अभी इनको दो मीने होगे यह होश्वरन जी ट्रॉबीन मनिस्टे में आ रहे हैं तो जैसे ही बता रहे हैं कि चर्श तो जा रहे थी पर हम नहीं जानते कि जो टीजिंग जो शिक्षा जेवां से लेते जी समझ नहीं पाए जहां इ अब यह दस साल से विशांस तो कर रहे हमने पहले बिनकी गवाया सुनीं की मदर की भी हां कि दुस्टा आत्मा उनके उपर क्या थी जब भी वो कोई सांस सुनते थे तो बड़े सालों से विशांस कर रहे थे पर वो जानी रहे थे पर जैसे आए सही नियम सही जो पॉजिटिव विशांस है पॉजिटिव यंगिकार है हां सही यंगिकार करो पॉजिटिव परमिश्व सब कुछ पूरा कर चुक है क्या कर चुक है इन्हों नहीं बातों को यहां पर आके सीखा आपने से कितनों ने सीखा है कितनों ने सीखा है जो यह समस्फ लिए तो फिर आप आगे पीशे हो आगे पीशे मंना समझते ना अप्नी किसी काम के लिए हाग है तो अब यह जातो रहे थे अब हमें नहीं पता के जहां पर आ रहे हैं उन्हों नहीं इंपर इतना ध्यान दिया जा इन्हों नहीं समझा कोई नहीं कोई कारण तो होगा पुलो कि अगर यहां पर आए हमने इन पर द्यान दिया हमने समझा जब मिले तुनी ज्यादा कुछ नहीं पता था तो हमने सही चीज बताई सही पॉजिटिव अंगी कार करो इंशा सकूर पॉजिटिव प्रात्न पर मेंशा सब कुछ कर चुकह क्या कर चुकह ओए ओर जैसी इन बातों की ने सीखा समझा और रोस रोस उसमें बढ़ने लगे धनेवाद करने लगे अब देखो कितने महिने चार महिने से ristree इनकी तो खफ़प देर से कर और कि कि अरी सिस्टरी के खूस और इनने यूप्लाइड लिया है तुकट में पेपर नियू प्लाइट लिया और उसके बिस ताम पेपर था समया रहा है और वो घर्मी मी प्रूण देना आपने गरमें ढूंडाने अची से जान सब्सक्राइब अच्छा नबे सी पर मिले नहीं कि सामने देखकर करो कोई बात नि कुछ हो अभी तो बिल गें हैं अब तो मिल गें है तो खोशिश तो की इनों नहीं है पहुत डूंडा होगा, अपनिले नहीं कहीं से, अपनी बुती से बहुत कोशिश की पर मिले नहीं, पर कैसे मिले सुनो, गोलो कैसे मिले, प्रभू क कि विश्वाश की परात्ना की तीही परमेशर आज दे दिनी चिज़े में बड़े काग तो गुमोई या मिल जाना, मिल जाने हमें सारा दिन लबदा रहां नहीं मिले पाइड़ी नू प्रोपेटी नू प्रीपाइए ही कि लुपाफीड ने को एक चीज सुनों एक ध्यान से सुनों इतने इतने महीन चार महीने से मिलनी रहे पर यहां पे आकर जो पॉजिटिव अंगिकार पॉजिटिव पॉजिटिव प्रात्ना और पॉजिटिव यह विश्वास में बने रहे अरे यह हरांगी वाली बात है के नहीं है अरे इतने महिनों से वह कागस नहीं मिल रहे और जब देखा तो उपरी पड़े पॉलो पड़े इस शोटी बात नहीं है अब क्या है यह शोटी बात नहीं है क्योंकि सुनों एक चीज आपको बताता है क्योंकि नेक्तिव पावर के कारण जैसे कईयों के पैसे अलंबारी के अंदर लॉग के अंदर रखे होते हो तो अंदर से गयब हो जाते हैं अंदर ही लंबारी के अंदर कपड़े रखे होते हैं अंदर से कट जाते हैं होता है यह नेक्ठी पावर दुस्तात्मा से ऐसे होता है इनके साथ भी हुआ होगा कुछ हां धन्यवाद है उस परमेशे का के जहां पर आगर इन्हों ने जो सई खुदावन के अनुग्रय की टीचिंग है हां पॉजिटिव इशास में पॉजिटिव एंदगी कार करो पॉजिटिव रात्ना करो हो चुका यह बने रहे लगाता और उसी चीज़ का रजल्ट आस आपके सामने है बोलो क्या है नहीं तो नुक्सान हो सकता था ना बड़ा नुक्सान अगर नहीं मिलते तो आप क्या प्रूफ है फिर इनके पास हाना समझा रहे हैं पर परमिश्व महान है बोलो सर्वशक्ति मान है जब हम सही चीज़ को पकड का का पड़ा तसके आप बॉड़ है कि तो 살 को समझा रही हाचा और कितने आज के गवन्यों से बिलेस् तो रहे? कितने हो रहे हैं, कितने हो रहे हैं, एक बज़ जोर से हालेलुया भोल के दिखाओ, नहीं, मजा नहीं आया, रोड तक, रोड तक सुनना जाहिए, एमेन, बताओ, बताओ, हालेलोईया सिस्टर का नाम सर्बजीत कौरे और शेवेर की किराने वाले हैं और जिस्टर की गवाही जे इनके बेटी की है जे पतारी की दो मीने हो गए थे उनके पास कोई भी काम नहीं थे उनको जौब नहीं मिल रहे थे और जिसके कारण इनका बेटा जे बता रहे कि थारा अगस्त की मीटिंग में इनका बेटा मीटिंग को इनके बेटे ने अटेंड की थी और जे क्योंकि वो तो विश्वास नहीं करता था पर जे सिस्टर उसके लिए विश्वास करती थी और प्लस उसकी एक और प्रॉब्लम थी कि रात के समय जो बतारे 6 मीने होगे थे कि उसको नेक्टी पावर के पर बाप के कार उसको दबा बढ़ते थे और वो रात के समय अकेला सो भी नहीं सकता था इन्होंने बताये कि वो उसका कहना था कि वो अपनी मदर का हाथ पकड़ कर ही सो सकता था और जिसके कारण उसे बहुत डर लगता था और जैसे 18 अगर्स की में उन्हें फॉर्म फिल कराया और जैसे उसके लिए ले अट प्रात नोई सबसे पहले हम उसके वीडियो क्लिप को देखेंगे जो इसकी चौप की प्रॉबलम है जो शितान इसके चौप में रुकावट देए और रात के समय इसे जो शितान इसके चीवन पर अटैक करता है चल शितान इसके चीवन से इसकी सोच से तेरी हर रुकावट को तेरी हर रुकावट को इसके चीवन से अब खादेए इसके लिए लिए प्रात्न होई और जिस्टर उसके लिए विश्वास में बढ़े रहे जिदनेवाद करते रहे और अज दो मीने होगे कि परमेशन युश्य जॉब के साथ ब्लेस कर दिया वो कॉल सेंटर का काम करता है और जे बता रहे की दो हफते से प्लस भी हो गया कि करनी लगता और परमेशन युश्य नेक्टी पावर के परवाव से उसे फ्री कर दिया है इस कुवाही के लिए परमेशन को बहुत सरा थैंक्स करते हम सब तारीफ करेंगे लिए दरोमत चुप चाप खड़े रहो खुदा की ददात के काम देखो दरोमत चुप चाप हालेलूई याँ इस सिस्टर का नाम कीरन है और जो चट्डेगाओं के रहने वाले हैं और इनकी गवाही जे जे बतारी की शे मिले हो गे थे इनको रात के समय बहुत एस फीवर हो जाता था और जे बतारी सुबह जे बिलकुल अच्छे रहते थे ते तिर्फ रात के समय 6 मीने से इनको बखार रहता था और प्लस उसके साथ जैसे इनको फीवर बहुत तेज हो जाता था इनको बार बार वाश्रूम जाना पड़ता था और इसके कारण जै काफी परेशान थे 6 मीने से और जै इसके लिए प्रातना भी करते थे जै बतारे जब भी प्रातना मे प्रभु के दांस के मुख से वर्ड आया था कि जो लोग तीन हफ़ते इस मेटिंग को अटेंड करेंगे पहले हम इस वीडियो क्लिप को देखेंगे से जीवत रहेगा अगर आप अपनी अशीष चाते हो इस शुटकारे को चाते हो हम लगातार इसी विश्य के उपर के बाइबल के चिर्ण चमतकार हमारे विश्वास पर आधारत है वो लोग आए विश्वास पर आधारत है समझे जे बड़ा सच और पाई दुखों से शुटकारा अगर आप अपनी डिलिवर शुटकारा चाते हो आशीष चाते हो तो ये तीन हपते ये तीन हपते लगातार ये वीरवार संडे ये एक अपता निकल गया एक वीरवार और ये संडे ये तीन हपते लगातार हम ये य वर्ड को रसीव किया और इनोंने कोई भी मीटिंग में इसनी की 15 स्टमबर से लेकर लास इन्हों ने शेक तूबर तक जह सब भी मीटिंग अटेंग किया और जैसे विश्वास में बने रहे हारी का अटेंच पार्ड और जो इनकी शेम इने किजी प्रॉब्लम थी इनको बहुत इस फीवर रहता था बार बार वाश्रूम जाना पड़ता था और प्रात्ना में प्रॉब्लम आ रहे थी कि बोडी में बहुत जादा गरम शेक निकलता था और इसके लिए ने कोई मैडिसन भी नहीं थी लिपर जै जाते हैं कि परमेश्री मेरे जीमन में भी बड़ी गवाईयां बनाई क्या बनाई बड़ी गवाईयां बनाई अब बड़ी गवाईयां कैसे बनती है जो परमेश्र अपना वच्छन देता है क्या देता है तो हमने क्या करना है उसे दिल से उस पर विश्यास करना है मन से य अलाघ चाहे कितना भी बड़े से बढ़े क्यों नीहAAAAli problem चाहे कित्पिचने वीबडे करने जब हम उस लौत को सीव करते हैं है और मुन्ट से धनेवाद करते रहते निए लूत करते रहते कैस्स-स घुढवंध आमों कर चुकिए और उनके साथ व्यस्य है क्या हो गया क्योंकर पिछले दिनों में गुदा वन्ने जम्मय यौत पेहले मीटिंग वीरवार क्यती तेमार इस फंदरा संगपर को तो 15 स्थम्बर नहीं यह जो क्लिप दिखाया शाइद यह संड़ा नहीं यह 15 का नहीं है यह 15 वीरवार हो गया यह 16, 17, 18 संड़े का 18 तरीक का है यह क्लिप 18 का है और सुनो क्योंकि उस दिन मैंने कहा था कि यह दू हटे एक अपता निकल गया और दू हटे अभी और ऐसे हम सुनेंगे कि वाइबल की जो चिंचमत कारें हमारी विश्वास पर आधारत है वोलो कि हमारी हमारी विश्वास पर आधारत है इन सम्मीटिंग्स को लगातार क्या करना अटे रहें समीटिंग को अटेंड किया क्या किया समीटिंगों अटेंड किया क्योंकि जब मैं यह खुदवन्न नहीं यह वर्ड जब मुझे धिया के बाइबल के चिंचमत कार हमारे विश्वास पर आधारत है जब हमने पहले मेटिंग 15 स्थम्बर को की तो सबसे पहले हम उसका का भी क्लिप देखते हैं उसमें मैंने क्या कहा था दिखाओ उसका भी क्लिप कि अज़िश्ट आपका प्रेट बढ़ेगा जिनकी काम रुके हुए ना आज के वच्छन को दोबारा सुना इस वच्छन को हम नेस्ट आगे लेकर चलेंगे संडे भी सुनेंगे और कि अज़िश्ट सम्चाते हैं खुदा से परमिश्व से उसको पूरा करें ओके तो बने रहना परमिश्व के साथ तो जब यह मीटिंग का पहला पाट था पंदरा स्तंबर को भीरवार की मीटिंग तो उस दिन मैंने कहा था कि इस वच्छन को हम आगे लेकर चलेंगे यह सेम पाप यह सेम विशा कि बाइबल के जो इंचमत काने हमारे विशांस पर अधारतियां समझे बड़ा साच और पाएं सब दुखों से शुट करा तो मैंने काम सवचन को संडे भी सुनेंगे क्या सुनेंगे आप अभी आपनी जब मैं संडे आया तो संडे यह अभी जो अपने क्लिप में सुना के जितने लोग इसक निकल गया दो हपते और हैं जितने लोग के शांस से इन मीटिंग्स को अटेंड करेंगे वह अपने जीवन में बड़ा शुटकारा और बड़ी आशिशों को देखेंगे क्या देखेंगे मीटिंग में देखो छोटी सी बात नहीं है शे महीने से रोज रात को बखार हो जा दो है और जब भी यह प्रातना में अगर बैठते तो फिर शेक निकलना लगता था अंबर से बड़ी से एक निकलने लगता अ और बार बार उसकी वज्जे से इने वर शुम जाना पता जो पलकर बार वर शुम जाना पता था पर उन दिनों की जो मीटिंग खुदावन ने आपके डिलिवरंस के लिए शुटकारे के लिए तीन अप्ते की इनने लगातार अटेंड की इसलिए जब भी परमिश्र अपना वचन देता है तो बाइबल में लेखा हूं विए ठेर कर मेरे पास नहीं आता है कि बोलोगें वह ठार कर मेरे पास हमने बहुंसी गवाईयां पहले भी सुने उन मीटिंग में जिन लोगों ने कहीं एक की कहीं ने दो की कहीं तीनों की तो परमेशों भला है फिर भी हमने उन दिनों में यह 15 स्थंबर की मिटिंग से लेकर शे शे अक्तूबर तक हमने पिछल तार उस चीज के लिए इनोंने अपने मन में उस चीज को रखा कि परमिशन अभापी आपको यह फ्री ओए कितना टाइम हो गया इस चीज से एक महिना देखो सुनों क्योंकि इन्होंने अच्छे से पहले जग किया यह वेट कर रहे थे ना बोलो क्या करें सब टेस्ट नॉर्मल आये हैं सुनों देखो सब टेस्ट नॉर्मल आये हैं पर फिर भी इनके साथ यह ऐसे हो रहा थे है वह की बोलो कर neighbor ने परीणोंने परमिश्र के वांड को सब्सक्राइब को पकड़ा जिए उन दिनों की जो मीटिंग्स दी डेलिवरेंस की लगातार वो मेतिंग्स में बने रहें क्या रहीं लगातार बने और आज आपके सामने यह बड़ी गवाही के लिए खड़े हैं कि खुदावन ने पूरी तरह से उस शेम महीने की उस बिम्बारी बुखार की बिम्बारी से जो रूस रात को होता था ना दिन को नहीं होता अब गवारए टेक वजान सब्सक्तशन और ख़र लो रेंज आख़तों जिसे महलोम मैं भी अपनी ग्यावाँ बंदादा सिर्की जब सूरस लिए निकल आता तो जैसे स्यम तक उसका तेज तो यहां जैसे हैं मतलब और जैसे ऐसका तेज सूरस का गटता था तो मैंने भी विदाई ना मेरे सिर में जो धरद रहती थी रात को नी ओती दिन दिन को जब सूरस निकलता था और शाम तक बस जैसे इनके साहध था था थूरा देन शेय्फ अजब शाम होती ती रात और फि इन्होंने जो मेहनत की उस डिलिवरेंस के वचन को लिया तीन अपते में आज आपके सामने ये पूरी तरह फ्री है अप तो नहीं होता क्योंकि मौसम चेंज हो गया है हाना समझा रही है पर जिसको तकलीप है वो क्या करे बंदा पर वो है सर्वशक्तिमान परमेशन जोर से ये शोथी कवाही नीनिए तोनों हातों कौ अठाकर जोर से तरिफ करो जोर से जोर से दिल से हम जान देने तुफान चादो यसु बोलता हम जान देने तुफान चादो यसु बोलता आमेन हृलेलुईया हलेलुईया किते लोग शान्स करते हैं कि खुदामान इसीते रहें मेरे जीवन में भी बड़ी गवाईया बना चुका है मुझे भी अपने कामों के or युज कर चुका है इशत्माल कर चुका है मेरे विशास को भी मश्बूत वना चुका है मेरे मन को भी स्टुंग कर चुका है अलेलूए象 स्टॉंग मन रखो, स्टॉंग तकडा समझ आरी नdepend क्योंकि उसनेका डरों नहीं मैं क्या हूँ तुमारे सांथ हूं तो वो आपके साथ है दनने के जरूरत नहीं गभराने के जरूरत नहीं है बोलो क्या है उसकी जो सर्वस है वो चोवी हावर्स है आपके लिए बोलो क्या है चोवी हावर्स सुनु मैं आपको चीज बताता हूं कि कि जम संसार की धारमिकता करते थी क्या करते थे मेरे मदर कि एक जलंदर में बोलते हैं कि कानाटेसियाँ के कोई मिशन एक कोई एक कानाटेसिया मुझे तो पता उस बबाजीय का नाम तब में दसक साल का था तो उसे बलते हैं बबाग गुरमेल जी उनके उनके पिता थे फिर उनके पिता थे वो तीसरी गदी पर थे बोलो किया थे तीसरी गदी पर थे बैठे वो तो मैं तब मेरी उमद दस साल की ती कितनी साल की जब मेर मदर वहां पर जाया करते थे यह जाया करते थे और हम पूरा फूरा परवार हम उस चीज में चलते थे शांस करते थे उसमें से होता है तो अलग अलग चीजों के वो फैंसले लेते थे इस बिमारी का इतना पैसे का फैंसला इतना इसका इतना इसका इतना इसका इतना इसका इ sister अच्खोल के बहुत जादा बीमारों जा होगी बहुत अबीमार है तो उनके क्या है के अलग-अलग उससे बोलते है त्याद्नी अलग-अलग अपने अपने एरिये में ऐसे संगती होती है असे लोग आते हैं सब भूल के साथ भजन सब कुछ ऐसे होता है समझारे है तो एक हमारी रिस्तेदारी में हमारी बुवा जी वो भी क्या बन गी है और है कि दो सबस्क्राइब वह उनकी ससन की मतलब से बोलते हैं कि नहीं है थार लगाने वाले द्यान लगांकर बताने वाले है तो मुझे याद है एक बार हम मार जब इस दू बहुत बुछादा बिमार होगी मिरे एक बड़े बाई और हम उसे लेकर उनके घर चले गें बुलो के चले गें इक तो हम लेटोगे जो बुलो कि होगे हम उनके घर से पउंचे कोई करीब 11 बजे कुर सुनो दियान से कितने बजे ग्यारां बजे तो हम जब पहुंचे तो हमने जाकर रिष्टेदारी में एक तो हमारी भुगा जी थी तो हमने कहा कि देखो आप ध्यान लगाओ क्या हो तो मेरे भड़े बाई का नाम हो लेकर कहते के अब गुसा मत करना क्योंकि उपर से बाबा जी का ओर्डर है कि जितने त्यानी है वो दस बजे तक गदी लगाएंगे उसके बाद नहीं क्योंकि पिछले दिनों में जितने त्यानी उन्होंने बड़ी रही थे रात रात तक हां बारा बारा है कि बजे तक भी गदी लगाकर बॉसी के वेटे रहे तो बाबा जी पर बहुत भार पढностью बीमार अगे क्या हो गए वह बाहत बीमारोंकि- अखतर點 है कि मैं समज है। पर अब नहीं उपर से order है सब त्यानियों को order है कि बस 10 बजे तक गदी लगाना उसके बाद कि हम 11 बजे पहुंचें अब देखो उसको लोग खुदवन की ऐसे एक पावर एक शक्ती मानते थे उस बाबा जी को कि समझारी ने पर लोगों का भार उनके उपर आने के कारण उन्हें order मिला सब ध्यानियों को कि बबाजी तेर गदी लगाने के कारण वह बहुत भार पढ़ गया और वह बिमार हो गए तो दस बजे के बाद समझारी ने अगर वह बंद हां कि वह इनसान था फर्मिश्य नहीं था वह लोगी था जाए वह इनसान था क्या जान लें यह परमिश्य की चाहत है उसकी विल है कि सब मनुष बचाए जाए और में सत्य को जान कि हर आदमी हर इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति है अपनी उस जीवन को अच्छा करने के लिए वो कुछ भी करता है पताएंगा नहीं पता हैं वो कुछ भी करता है कि अरे वहां पर हसारों की तदाद में जाते थे लोग प्यार रखने की जगे नहीं उन दिनों में अब तो मुझे तो पता नहीं है क्योंकि इतने साल हो गी प्यार रखने की जगे नहीं ही इतनी हसारों तुनिया जाती है अब अब सुचो उन हजारों लोगों का क्या क्या हो इसलिए परमेश्य ने मुचे और आपको चुना है कि हम इस दुनिया में उसका सत्य फलाएं लोगों को उसका सत्य बताएं कि सच्छा और जीवत परमेश्य कौन है कौन जो वो स्वरिक से प्रित्वी पर आया और हमारे पापों के लिए मारा गया घाडा गया तीसर मुर्दो लिए हैं मरा उआनी हं अभर में पड़ा हूआ नहीं है इस ही को उसकी कबर आस भी खली है उसी के नाम से ये सब आप गौवाईयां दे रहे हूं खुदा मंद के बड़ बड़े चिन और चमतकारों को आप देख रहे ऑं उसी के नाम से ये सारा कुच हो और है कि समझ आरही है मैंने का उसी के नाम से ये सारा कुछ हो रहा है कि को लो क्या है उसी के नाम से हो रहा है जिस खुदामन में हमें अंदिकार में से अपनी चोथी में बलाया है अपनी जोथी में वालाया है उसी के नाम से पापों के लिए मारा गया गाड़ात गया ऑर तीसेन मुर्तमों मेंसे ची उठा उसी के नाम से उसके ची उठने की हं कि हमने मुदिशय बढंि जी जो मुर्दो में से ची उयाट उस प्रभू पर उस गुरू पर विशास किया है समझ आ रहे हैं तो इ teaspoon हम यह सब गवायां दें हैम मेरे में महीने की इतने सालों की यह प्रॉब्लM यह काम वह काम कि वह आशा का परमेश क्या बलो हो वह परमेश्य ओजल मैं ठौन किया बोलो वह वाश्य का परमिश्य वह वाश्य का समझारीन है और उसनी आपके अंदर इस आशा को डाला है इस समझारी है इतनों को समझारी है हां यहां पे जटने आप वेठे और अगर एक बंदे को उठाएं उसके जीवन के बारे बताएं है है उसकी लाइफ जीवन की जो जर्नी की टेस्टा मलियें एक से एक है कॉलोके एक से कैसे किसे किन भालात эти आज तो कुछ लोग अराम से बैठी है पर आगर उनकी ही जिवन की जर्नी की टेस्टा नी बथ है उने तो हरन करने वाले एक एक हांदमें की एक एक बंडे का तो फिर हमें आराम से बैठना चाहिए कि जो लोक नहीं जानते हो सचे उश्वर को एक परमिश्व को औरों को बताना चाहिए हा झीजरूरूरत नहीं है झाल ऐह अभी अभी आपने गवाई सुनीना हो जिस जर्के प्रपर क्या लग गया था इस आप का थूक बोलते हैं कख इनकी जो बड़ी वाली बेटी अपने समने देखा ना उसको यह बैठी थाटी हो जबने आज आपके बीच आराम से बैठी है आप सब जानती हुना इस गाओं वाले भी जानते और सबने इसे देखा है देखा है ना मैंने का सबने देखा इसका जीवन क्या नहीं किया इनों जल्द आपको उनकी पूरी जर्नी की टेस्ट्रमनी बताएंगे क्लियर है और मैं बता रह अवेल एक बेठी अटल इए डिखो यह बैठी है यह सच्च्ट बैठी अपने बच्चोओ शेटर पिए जह हो आथ अपड्यक्र hm इस दो कि एपने बच्हे को लेकर है आपने बच्चों को व कि बैठी को पने को यह तिया कि आपनी को यस्दों कि इनकी बैटी को भी अपने सबने देखा ना देखा ना उसका क्या अश्रता वो क्या करती थी कि अरे कितनी कि अपकी बैटी की है हां स्तारा साथ है अरे पूरी रात वो बालों को वह नोचती थी अपने सिर्कों धिवार के साथ ऐसे चोड जोड से मारती उनको पूछो क्या आई पूरी पूरी रात में वाठती दे लिव उचा उच्छा शोर करती ऑट सम्ह देशे हम संधार वाले चीज चीज की सब कुछ किया कोलो ग्या कि आप सब कुछ किया सब कुछ पर नहीं हो है कि क्या मोलों दीरे दीरे जब जब शुर्वांत में जब प्रॉबल्म होती है तक तो वो शांस से आएंगे हर बार आएंगे संडे भी आएंगे विर भार भी आएंगे पर जब पाम ओजा तो धीरे धीरे ठंडे हो जाती है पर इस पर शुमसी ने बड़ी जबरतस्ती चीज सखाई है जब उसने 30 साल के रोगी को अच्छा किया तो उसने का देख तु अच्छा हो गया अब दुबारा पाप मत करना ऐसा नहों कि इससे भारी विप्ति तुस पर फिर आ जाएं कि तो कि परमिशने क्लियर किया ना पने बचन से तो हमें ध्यान देना चाहिए भूलो क्या है पर कई लोग पता नहीं कि कैसा मन होता है उनका कैसा विशास जांप प्रेम कैसा है करा वो भूल जाती उस समय को के मैं कितनी तकलिफ में थी अपनी बच्छी के कारण समझारी है तो ये बहुत परिशान थी अपनी बेटी की भूलना नहीं है बोलो क्या ही युक्छ आई कि खालीगर देख कर बोलो क्या ही अगर एक दुष्ट आत्मा गई है तो खालीगर को वो सच्छया स्वारा देख कर इश्रमसी ने कहा कि वो साथों को और लेकर आएगा और उसकी हालत उससे भी जादा क्या कर देगा खराब कर देगा अब मैं आप सोचो के डरा रहूं है धरा नी रहा भी मैं आपको समझा रहा हूं मैंनी नहीं का ये इश्मुसी का वचन पढ़ लो बाइबल आपके पास है ना हां उसने का जब एक दुस्ता आत्मा निकल जाती है तो खाली गर को वो सज्चिया स्वारा देख कर वो सातों को औरों को लेकर आती है फिर उसकी हालत उससे भी ज्यादा क्या कर देती है इसलिए श्म से कहा हां प्रात्ना करते रहो कि तुम प्रिक्षा में ना पढ़ो क्या ना पढ़ो प्रात्ना करते रहो कि तुम प्रिक्षा में ना पढ़ो बने रहो यह मतलब है और जो लोग हल्के में लेते हैं परमिश्र को इसलिए बाइबल में क्यों लुका ही मेरे पुत्तर मेरी किसी भी बात को हल्के में ना जाना लिखा है न परमशनिका यह मेरे पुतर मेरे किसी भी बात को हलके में ना जा जैसे किसी को कोई प्रॉबल्म हो कि तो डक्टर उसे क्या कहता है हां ओय भाई तुजे शुगर होगी देखी हां मठावन तरे लिए कि एो बोलता है कि निय डोक्टर बोलता है जब किसी को शुगर हो जदी अब यह गोली खानी हैं क्योंकर शुगर कहां कोई अलाज नहीं है अबस जितनी उम्बर है जब भी होगी आपको शुगर बस गोली और जब आप खुदावन पर विशास करते हो शुगर किया वह कैंसर को विजड़ से मका देता है हां समझारी है वह जिवत खुदा जिस पर विशास करते हैं पर उसकी आख्याओं में उसके नीमों में अपने चलना है किया चलना है उसके साथ जीना है उसका भय रखना है उसका डर रखना है तक लिखा परमेश का भय घुर बुद्धी का मूल है जो आए उसके पास बुद्धी है वह फिर डर रखेगा ना ना मैंने गले चीज़ नहीं करनी अब मैंने उसे धूर नहीं हो ना मैंने फिर से उन दुखों में नहीं जाना हां मैंने उस दुखबरी जिंदगी में फिर से वापस नहीं जाना अब मैंने वो चीज़े नहीं करनी तो जिसके पास बुद्धी है इसले का डर फै बुद् तो आपके पोटेक्शन कि अप्रक्रान स्वारे खरेंगे मस का किया थे मता है कि लिए नदा हूं सेवा में हाजार जानरती आप पराप समनते हो मैं तो क्या हूं मैं तो गरीब हूं मैं तो बिमार हूं अरे स्वर्ग दूत आपकी इस रक्षा में पर्टक्शन के लिए त्यार है समझा रही हैं आप आमनी हो उसके बहुत खाश हो बहुत क्या हूं पर उसको समझो और भी और भी उसको समझो उसके और भी प्रेम को समझो कि समझारी कितनों को आ रही है कितनों को आ रही है तो इसलिए मैं चीज बता रहा हूं कि यह गवाईया तो हमने सुनी है पर यहां पर जितने बैठे अगर उनकी जीवन की सब की जर्नी की टस्टा मनी सुने तो एक से के एक से कि वो तो हम दे रहे हैं हां हर अपते दे रहे हैं हर अपती कुदावन के कामों को सुन रहे हैं कि बोलो कह सुन रहे हैं सुन रहे हैं कि अगर किसी के नहीं हो रहा है कि अगर किसी के जीवन में हो नहीं रहा है उसका कारण पक्का है कि जहां तो वो बंदा उस तरीके से परमि यह को नहीं समझा दोओं चीज़ें जा तो फ्यार नहीं करता तो जड़ाँ उसने उसके प्रेव कोने सब्जाआ जो उसने आपसे किया कि समझा रही न समय न और कुछ लोग कोते हैं शरी वैक मैं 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 देखता हूं मैं cameras जिस जब आय तो ने लोगों पर तरस आया क्याया तरस जब येश्व मुष्याई नोगों को देखा बोल्होंने दें उन्हें यह PLAY अइसे कहां कि आपको यह सव्याय के अक्समान के का थे करो कि सारा संसार क्या है वा व्यक्ल भेडों के समान क्या डावा टोल और यह अपने अली को मालिक नो नी क्या नी जानते यह अपने अली अपने मालिक को नी जानते समझा रही हैं इसी लिखा बैल अपने मालिक की चर्णी को उस खुरली को जानता और गदा अपने मालिक को समझा रही है पर आप नहीं जानते हैं एक बैल एक गदा जानता है अपने मालिको पर जिस मालिक ने आपको अंदेकार में से बलाया है उसने तुमें क्या करने के लिए नहीं है कि अब जबूर भी कहते हैं चाकर्देखो यह खुवा क्या है पघ्ला है एक मतलब इसका करकर देखो करके देखो बिना किसी चीज़ को जब तक आप जकते नहीं स्वाद का पता चलता है हाँ अगर आप आयो आज कितने लोग जो पहली बार आए है आज है कोई जो पहली बार आए है कौन-कौन है जो आज पहली बार आए है बार कि जब जो किके देखो है कि एक टिन मैं भी पहले दिन आया था देभी परेशान था हाँ अज आप बलेसो खुष ओ आजाओको अपने दुखोंसे करमेशने करजे उतार दिये सब्स्ट कर दिया एक धिन tanks जिस दिन मैं भी बढ़ दुखों में कि बढ़ी गवाई है अगर मैं न यूमसी को जानता तो शायद आज जंदा नहोथा है अगर मैं यूमसी को ना जानता कि वह कॉन है क्योंकि जब मैं नहीं जानता हम संसार कि वह चीजे प्रचा करते थे अहां समझा रहे हैं तो मैं तो सम्मुन तान तक एशुम उसी एसाइयों का है यह अंगरेज्जों का हमारा ली यह जिसे आज भी लोग सम्मुन इन इसलिए फर्स्ट करंतियों एकी अठारा में लिखा है कि क्रूस्ट की कथा नाश होने वालों के लिए क्या है तक तो नहीं जाओ कि मेरे साथ खड़े खड़े हाँ इनसे सिखा करो हाँ पहला करुंतिया के अठारा में लिखा है कि क्रूस्ट की कथा इसे हम बोलते सलीव ती कहाणी नाश होने वालों के लिए मूर्ख पर हम उठार पाने वालों के लिए क्या है परमिश्र की सामर्थ है पावर है शक्ती है चिन्नों ने किसके नाम पगा विशांस किया किसका अंगिकार किया क्या किया किसका अंगिकार किया केश्व मेरा प्रभू है मेरा गुरु है जो मेरे पापों के लिए मारा गया और गाड़ा गया अपने मूं से अंगिका की लिए मारा गया और थीसरें फिर बुदेंसिंती थी। इप Hashak कि ऐसे मन और उवर करती हो एसे मन saymember कार करती है यह असा हजा तरस्छा करते कि वो किसी दर्म का निए अंग्रेजों का निए वो ऐसाइयों का निए वो सारे जगत का है क्या वन हमात रे जगत का प्रभु का मत्वल प्रभुता करने ओंत सारे जगत का है मैं इसम्झारी कुल एक पावर एक स्थि vlogging awake आफके अंदर आती है क्या कि वो पावर आपके अंदर कर दा accessible करताःAC कि मेरी यही जरनी की टर्ष्टा मनी एक कि I Ohh मैं इतना निशा करता था कि मैं अपने आपको बस नशे में अपनाा शाहता था और खुदा ने मुझे बॉला बुलाया और मुझे बचाया एक हाँ पलए जब मैंने सत्य को समज़ा तो मैंने सोचा मेरे जैसे कितनी हजारों लाखों करोड़ों लोग यह जो इस valeur में इस चीज में मुझ जीवन छीर जाए बारे नाच तो मेंने मन बनाया कि मैं लोगों को बताऊंगा में अपना काम करता था अपनी काम के साथ साथ मिल रोज अमको जाता था ता अलेगयम मीट को लोगो nieuwe को विताने के लिए जहां पर वी कोई मिलता था रात के 10-10-11-11 बजे को आता था कि इसलिए में आज एक होदा का सिविक कुछ का दास हूँ को लो क्या हूँ क्योंकि मैं मैंने उसके लिए मैं उसके लिए चीह हूँ है है ऐसे निये वस मास काम गजलो शुने रहा गया जी चलो जी गर पे चले हैं एक बंदा था कि अउनो अपनी से एक का प्रीक्रव के लिए आओ मेरी काफी मेरी वात भी है पूरे अमरेसर में तो तुम पांच बजे साटे मांच बज़े चुटी करके घर को भाग जाते हो हां तो काम लेने के लिए बैठना पड़ता है टाइम देना पड़ता है नगई यहना पड़ता है लोग दस-दस बजय तक आफीसों में बैठे रहते हैं और तुम जाकर नो बजय कि आपके सोय हुगते हो कि समझा रही है और जब फिर खुए मेनत करता है जाहे वह संसार की है चाहे परमेश्य की कि वह कि यह से यह मसीं क्यों आकर कहा कि कि जो लोक नहीं जानती उन पर सूरस उदे कर रहा है मीपर सार आ और तुम जो उसको जानके हो तुम उस पर शयास करते हो तो तुमारी लिए को पर श्क्ता करेंगा है आपर उसमें मेनत है क ह allocation मेनत है अ चाहिए करते हो तो फिर उसका फल मिलता है अमेन हालेलुया कि त्यारो इस फल को लेने के लिए त्यारो तो अपने हाथों को उठाओ कि तुक्छे मैं बोलूं तो खुदवन तो इतना मुझे देता है को लोके इतना देता है कि तुम शाम तक भी बैठे सुनते रो तो उपर से आता ही रहेगा है हालेलुया जो मैं मैंने अभी बोला इसकी जरूरती मेरा कोई विशा नहीं था कि यह मैं बताओं क्योंकि जो मैं आज अभी बताने वाला मेरा तो वही विशा है पर पर मिशन जानता है कि आप में से कुछ लोग बैठी है जिनको यह चीजों की जुरूरती और मुझे विशास है कि वो चीजें अगर जो भी खुदावन ने मेरे मूँ से बोली है वो आपको ब्लेस कर चुका है जाहे आज पहले दिन क्यों नहीं आए मैंने का पहले दिन क्यों नहीं आए वो आपको ब्लेस कर चुका है क्योंकि वो धर्म का नहीं है वो अगर आपको यह बात समस आगी तो आप बहुत आगे जाओगे बहुत कुछ खाश करोगे है मैं आओ आज के वच्चन के लिए धन्यवाद करे परमिश्य का थेंक्यू जीजस करते हुए मांगे खुदा से कि परमिश्य जितना वच्चन आज मैं सुनू मेरी बुद्धी और समस में आए और कोई अंदकार की शक्तियां मेरे जीवन से तेरे जीवत वच्चन को चुराने न पाए बोलो तेरे जीवत वच्चन को चुराने न पाए जितना वच्चन मैं आज सुनू खुदावन में सौग नवफाले कराओं, सौग नवफाले कराओं, ये शो मसी के नाम से, एमेन, उठाओ अपनी अपनी बाइबल को उपर, उठाओ, उठाओ, सारे, हिलाओ, जोर से हिलाओ, गिंती जादा है और ये कम है, मैंने पिछले संड़े भी बताया था, कि अगर सचमुच आप खुदावन से प्यार करते हो, क्या करते हो, तो आप इसके बगार आई नी सकते, बिना आप舞र, पैन, वचन के बगार आई नी सकते, क्योंकि आप समझ चुके कि परमेश्र का करनून के है नियम क्या है, हां, यह नहीं है कि बास यह आगर बैठ गी है ठीक है भई जो नए बंदा उसे क्या पता है नहीं बंदे को तो पता नहीं है नहीं समझें जैसे प्रिरित पॉल ने कहा है कि दूद बच्चों के लिए होता है और अनस्यानों के लिए होता है जो पहले दिन आया उसे अभी क्या पता है जहां दो-čार हफ्ता हुआ उसे उसे तो नहीं पता पर अगर आप सीख चुके हो समझ चुके हो तो फिर आगर आप पढ़ना जानते हो तो यह Bible इक अहत्यार है कि वह लो के Bible इक हत्यार आपके चीमन का अगर आप पढ़ना जानते हो तो को हमरे देरी पेन आपके हाथ में होना कयो अपनी चिजों को किसी जल्दी से लिखते हो हम दूद कित्नी तरीकों सुरूर हां कितने जिन्हां। डेम फिरें जैनल जयानी हम इन्हें हम से 21 आप कि कि डेम को डिपार्ट आज। क्योंकि अपनी चीज के लिए स्याने हो पर जिसने जीवन दिया जिसने आपको जीवन दिया और आपको जीवन देने के लिए अपना जीवन का बलिदान दिया उसके लिए तुमारा मन कैसा है हां कि मेटी डाली तो उसको भी लिखते हैं मुझे बहता है इन चीजों हां कि अगर को घर में आगया किसी में कुमेटी वाला जसन डाली है तो वह सबसे पले शोर्दे बिले लिख लो कहीं बोलना जाएं बाद में इतना फिकर रखते हो अपनी सिस्कार नहीं रखते हो किसको अगर किसी को धिये और धारे जा कुछ दिये तो वह भी आप लिखते हो क्या सुमJacky चीज के समझ बर्शाने संसार को तुनिया को और आपको बनाया है कि उसकी समस्ती और जिस दिन ये चीज में आप भड़ दो खें अपने इन चीजों में मन लगा लिया है अब जब लग शुद को कि सुर्ज के जैसे हैं मैंने का आप चमको के सूरज के जैसे हैं में तो आज का बैचों आज का जो विशा है मेरा कि कि आपका विश्वास कैसे प्रभू की सामत को परगट करता है आपका विश्वास प्रभू की सामत को कैसे परगट करता है क्योंकि परवेशिक की जो धार मिकता है किसमे सबसे पहले वच्छन देखेंगे रोमियों निकालो है बस नोट करते जाओ अगर आपकी वच्छन निकालने की स्पीट है तो ठीक है मेरे साथ-साथ निकालकर पढ़ सकते हो अगर इतनी नहीं है तो बस वच्छन नोट करो कि आज मैं थोड़ा स्पीट से बताऊंगा अलर्ट रहो मैंने का चौक्षरो आज किसी का भी ध्यान दाइंबाइं नहीं होना चाहिए अज में कम समा लूँगा अबस अपनी अपना ध्यान इदर उदर नहीं करना अपनी अखों को बंद करो फिर से बोलो परमेशन तेरी बच्छन में लिखाएं जैसे तेरा दास दा अपने वच्छन को चादा महत्ता थी खुदवन यह तेरा वच्छन जैसे तेरा दास दौद भी कहता है यह सुने और चांदी यह कुंदन से हीरों से भी अनमोल है इसलिए वो कहता है मैं तेरा वच्छन पाकर इतना खुश हुआ जैसे कोई बड़ी लूट का खजाना मुझे में आज वोही खजाना परमेश्य आप मुझे उसका वारस बना चुके यह शुमसी के लाज़ अमैंड सुना चीज मैं कहीं कहीं बात जब घर जाता हूं न तो मैं परमेश्य से ब्लातना करता हूं परमेश्य मुझे पता है कि जो चीजें आप मेरे मुझे बोलते हो यह बड़ी पावर्फुलें कियुके परमेश्य हमेश्य हमेश्य आपको वही ऐसी चीजे देगा जिससे आप बड़र जो आपको जुरूर को इसे डॉक्तर आ उता है ह distinction से मय जैसे बाल बदल कर देता है जैसा मरीज होता है वैसी देता है तो परमिश्र को बता है आपको क्या चाहिए यह स्पिरिट में मुझे मालम हो गया और परमिश्र वो जानता है मुझे और मुझे भी समझ आगी कि आपको क्या चाहिए और वही चीज अब मैं परमिश्र से बैठता हूं बोलो क्या है यह वचन जो आप सुनते हो ऐसे ऐसे नहीं है कि मैं आज आया घर से और मेरे मन में सुचा और बास चलो जी आओ मैं आपको बताता नहीं यह खेंटों परमिश्व के साथ बैठने के साथ कई बार कई दिन बताने के बाद यह वचन मिलती है अगर आप से कोई जानता है अप पढ़ना जानते हो तो कहीं से अज़े कालने कालो और बता ऑँ आप बताई नहीं पाओगी tan कि इसका एसा विश्यहां पर मेरिशिका avez for कि नी बढ़ी बाई बले बहुत के तुम्हें कहीं से भी नकालकर आपको बता सकता हूं को तो सहरा वचर्ण तो किसका एं परड़ इसका यह विश्यानी होता कि अगर मैं कहीं से भी निकाल कर उसको आपको बताने लगों मतलर मैं बताई नहीं पहूंगा अगर वह बचन मुझे कौन ना दे उपर से कौन ना दे यह बड़ी बात है आपके लिए इस पर ध्यान दो तो ठीक है निकाल लो रूमियों दो अध्याएं इस ओर दो नी तीन की बाइस सा जहां पर अर्थात प्रमश्य की वै दारुमिक्ता जो ईश्यू मस्यपर विशास करने से सभर्शास करने वालों के लिए क्योंकि कुछ भी भेत नहीं क्योंकि इसलिए कि सबने पाप किया परमिशी की महमा से रहते हैं प्रंतु उसके अनुग्रेश से उस शटकारे के द्वारा मस्जी इश्यू में सेत में धर्मी ठहराए जाते हैं कि उसे परमिशने उसके लहू के कारण ऐसा प्राची ठराया कि जो शांस करने से कारीकर होता है कि जो पाप पहले से किये गए जिन पर परमिशने अपनी शहन चीनता के कारण ध्यान नहीं दिया उसके विशे में अपनी धार्मिकता परकट करें सब वो आमें क्या करें जो पा परमेशन लिखा विलम से कोब करने में धीरस्वंत है इंसान जैसा नहीं है किसी के साथ कुछ हलका जा कुछ हो गया तो वह क्या करता है और तेरी देखी जाओगी हां इंसान ऐसा है अगर परमेशन सान के जैसा हो तो आज जो करोड़ों दुनिया अर्बों तुम देख रहे ह जो कर दो इस पित्वी पर अधे वी आदे से तीस्त्रे भी ना नजार आए अग्र इंसान जैसा परमेशन जो kuch इस संसार में व्यक्ति प्राल गंदे काम जितने बुरे काम जने चितने पा वां रहा है में सच्छी कि अगर परमेशन इंसान के जैसा हो पर लिखाँ वो उसने अपनी श्यान शीरता के कारण कि बोलो क्या है ध्यान नी दिया कि उसके विशे में अपनी महमा उसके विशे में अपनी धार्मिक्ता पर्कट करें कि वो परमेश्य विलम से कोप करने और धीरस्वन ते इसम अब मतलब हर चीज को वो टाइम से उसमें धेरी करता है इंसान जैसे नी चलती से ओ जो गया चकर दो जो गया हां मार दो पडलो जो गया एसांसान एक मेंट में तेरे जमने मरने चुटे ओगे मैंने नी मिलना तुन किस्टी तहीं कि उन्निस में लिखा परमेश्य हो हा इसके जैसा हो हो तो जो काम आज इस प्रथवी में इंसान कर रहा है सच्छी यहे तुम करोड़ों अर्ब और तुद ही हसा दुद शेयुड गज की एवर तंफ पर यहांपे लिखा कि परमिशिक की वैह धार्मिक्ता है अब्हू क्या है अरफ्सद पर मुण्हीं की वैह दार्मिक्ता युश्मसी पर विशास करने से सब विशास करने वालों के लिए कुछ बिखेद नहीं कुछ भी बिन बेद विशास करने वालों के लिए कोई भी बिन बेद एका सब ने पाप कियार परमेश्र के महमा से रहते बगैर गैस और उसकी मैमा नहीं थी हमारे जीवन में अब मसी नहीं अब वो दार्मिक्ता जो लिखा जो इशुमों सी पर विश्रास करने से किसे मिली हम है कि उसकी जो धार्मिक्ता विश्रास में है यसे संसार में जो हम धार्मिक्ता करतो तो अपनी अपनी अपने तरीके से अलग अलग तरीके से करते ते करते ते करते सब करते थे करते नहीं क हम एकचिटीछ और टो यह सक्तिड़े समझे कि यह दार्मिक्ता किस पर विशांस करने शेंग है यह शुबर विशांस करने शी और भा मने परमेश्य से यह थारमिक्ता पाए यह विशांस है किसी और चीज में नहीं है किसी चीज को जला कर है जला कर उसको परसंद करने की नहीं है कुछ करने कि विए जिसे हम पहले करते थे पताया की नहीं बदाता यह से एक एक टीपिक जॉंसन जी ने सौंग बनाया बड़ा अच्छा लगता है मुझे वो क्यासे वो जानन जो मंगदाई कैसे वो शबद है हाँ थोड़ा सा गाओ यह कैसे है कि जल्दी से जल्दी से ओकादा रब जो दीवे राही लोकाटो चानन मंगदार है ओकादा रब जो दीवे राही लोकाटो चानन मंगदाए कि यह सुरादा चानन जो सबनु चानन वंगदाए ओकादा रब जो दीवे राही लोकाटो चानन मंगदाए कि यह सुरादा चानन जो सबनु चानन वंगदाए ना कुटी उत्ते ना दोले आदे, मैं कोई दवी जना बन दाहा कोच के सची बड़ी खुशी हुद्धिये, के मैं यसम असी दो बन दाहा के मैं यसम असी दो बन दाहा के मैं यसम असी दो बन दाहा कि विव्यसु मसीनों बनेदा रा, हाल्यलुया, वो कादा रब जो धीवे दे राही लोकं को चानन, मंगदा एड़, हाँ, एक येशुर आजा, कैसे येशु, जो रस्ते का चानन है, वो सबको चानन वंडदा है हां ना में गुट्टे उत्ते ना डोलेते अब तो भी ते बन दा है कि बंद आपा हां सही होजा बखार उत्र जा हां बोली उत्र जा ओजे हां मुंडा जाय यह काम बन जाहे मेरा फॉरन का वीजा लगजे जल्दी से मेरा काम हो जाहे यह सारे काम यह परकंद करती थे अब हमशी-पता लगान इसलीए तार मिक्ता लिखा यश्यो-मसीब जोषांस करने से हमने किसे पाई है उस पर्मेशा किसे भाई है लिखा विशांस करने वालों के लिए कुछ भी बिग नहीं है में बैन बहनता किह कौन सी जाथि के तुम कौन सी कौम के ओ ईदार काट देखती चाहत्य ने को हैपका थे सिर्फ और सर्व आपके मन को सने देखा क्या देखा तुमने कितने पाप किये तुम कैसे गुस्सेवले वेक्ति थे तुम कितने बुरे थे उसने एक भी बात पर आप पर दोशनी निए जिस दिन आप आई उसने माप किया क्या किया सब ने पाप किया और परमेश्य की महमा से रहते हैं उसने यह देखा यह बंदा बड़ा गुस्य बड़ा योड़ा क्रम इसको नहीं मैंने चुन यह तो गाले नकालता है यह तो ऐसी हिस्त्री है यह तो ऐसा बंदा है यह तो विभ्याचारी है विभ्याचारियों को भी उसने माप किया पर एक चीज है यह भी कहती है कि अब तुमने जो उसे जान लिया है क्या कर लिया है अब जो तुने उसको जान लिया है अगर जानक तो फिर कोई दूसरा बलीदानि यह वहीं जब तक तुम जानते नहीं हो अगर तुम ने जान लिया है तुम अब आप कर रहे हो जान जानकर तो फिर कोई माफि नहीं मैंने मसी में लोगों को देखा पापकार कि क्या करती है अभी भी उनकी फ्रेंडशिप चल रही है क्या चल लिए अभी वो पुराने वर जीवन वाले जबके बाइबल कहती है उसको करनियों समेथ उतार डालो आज भी वो है आज भी फून पे चैटिंग वो सब कुछ आज भी चल रहा है अरे याद रखो ये माफी तब तक थी जब तक तुम जानते निते बाइबल साफ कहती है कि जानकर तुम अगर जान बुझकर पाप करोगे तो फिर कोई दूसरा बलीदान नहीं है क्यों कि यह लि में लिखा उसका कीड़ा मरेगानी मौत का यहन परकाशेवाचिक ने यह बात करी कि उस मौत का जो कीड़ा वो मरेगानी तो मौत मांगोगे और आपको मिलेगे इस इसमें तो शूट जाओगे यहां पे दर्द है यहां पे रसॉली यहां पे प्रॉलम है यह दुख है मौत नहीं है यह श्रीर में तब तुम खत्म हो जाओगे शूट जाओगे बच्चों से तंग हो किसी चीज से भी हो जैसे संसार में कहते हैं हां है रभा मुने चुकल है मैं बड़ा तांग है तो क्याते हैं न वह आपको उठाने के लिए नहीं चुकन देली नहीं वह बच लिए वह बचाने के लिए आपको बचाने के लिए और जो नहीं जानते हैं वह ही कहते हैं अर्भा मुने चकल है हां है तो हमें बचाने के लिए आया और उसने मेरे जिमन को बचाया और आपको बचाया अरब परमेश्या को कहता तू औरों को बचा है किते लोग औरों को ब मेरी शांति को इस चीवन को अपने तक सिमत मत रख जो नहीं जानते उनको बताओ किया करो उनको बताओ कि किसी का वो अधेंटी प्रूफ नि देखता वो सिर्फ मन को देखता है कि आमें स्किंटे जो कि ये विड़ hetário है जो अधे लोग मेरेサथ कड़े रहकर सुन सकती है अ कि अधे लोग मेरे साथ कड़े रहकर सुन सकते है स्भी टू प्रॉबलम कि सिहाल प्रॉबलम एं तो करे आख ला quería सकते मिरे साथ चलो म dism przypadku का डूब भी है तोक इतनों को समझ आ यह जा honoración कि यह दार मिकता किस विषायस मिल कि इसी ले इसने कि विषाब्स को सकता है यह यहां पर रिखा कुछ इसने बेतनी वह प्रेषां क सकता विषायस करने वालों के लिए सब कुछ के कुछ-कुछ सब कुछ हो सकता है जो भी तुम शास करते हो जाएगा इशने चेलों को कहा तुम पहाड को कहो यहां से उखड़ और कहां पर चले जा कहां पर सुमुंदर में पर अपने मन में क्या न करो संदे न करो शक्न करो जो तुम कहते हो जो कुछ तुम प्रात्ना करके मांगते हो परतिती कर लो विशास कर लो तुम्हें मिल गया है क्या है तुम्हें मिल गया है मिलेगा के मिल गया है कुछ लोग आज भी प्रात्ना करते प्रभू दिया कर दिया कर प्रभू चिंगा कर मेरे पाप शमा मैं मैं पापी मैं गुनागार हूँ मैं नकम्हों मुँच में कोई खुबी लैट आसबी कुछ लोग क्योंकि वो परमिशा के को बैवन को नहीं जानों का इसो ये को आज है कुत कलीशियों में है से अभी भी है के बढलू किया है वो पापी से आपको अपकी अपनी संतान वो बना चुका है किया बना चुकह है अब उसकी कोड़ों की मार से तुम क्या णचुक हो जो अब क्या करो इसे रिश्ण का पहाड कोigator यहांसे उपकोड़ सुमंदर में जा पड़ और मन में क्या ना करना मन में क्या ना करना संदे ना करना धर ना रखना शक्क ना करना के जोगतु प्रात्ना तुने की है जहां करवाई है जहां तुने रसीव की है जहां खुद की है जहां कराई है जह विश्रास की है तो तुम संदे कर रहे हो तो ह कहतब पर्तेटितं करने सबीविशास कर लाशन numéro कॉलके सेरे लिए हो चुका के लिए हो चुका में से अपनी यह की चीज करनी अधस पर्तित करनी है पाटीड करनी पर्तीत कर लिए कंग क्या कर वो पर्तीत कर कि मेरे लिए होज चुका है कि मैंने आज से सालों पहले गवाही सुनी कि एक सिस्टर थी और खुदा के दास के पास आई तो वो गैजुएशन पड़ी लिखी सिस्टर थी और किसी कहीं पर वो जौब करती थी और उसने जब प्रभू को जाना तो उसने ऐसे खुदा के दास के पास आकर कहा कि मुझे जो काम है जो मैं काम करती तो मुझे मुझे ऐसा परमेशे करें कि इतने कदमों की दूरी पर दे जहां पर में काम करूं पुद मैं प्लैट रेंट पर लो तो वो इतने दूरी पर हो उतुपर उसने कहां पर मän शकर देगा पर उसने साथ में कह उस प्लैट में जो बढदे नहां जाहिए नहां जाएर था सब्सेवस projects भी आत्मा में होता है तो उसने का ठीक है उसने प्रात्ना कि उसने रिसीव किया और से उतने कदमों की दूरी जो वो काम चाहती थी वो मिला और वो फ्लैट मिला और उसमें पड़दे भी लाल कलती थी अरे जैसे तुम चाहत करते हो वैसे ही आपके लिए होगा और यह देखा प्रतिती से होगा उस्षांस से होगा इसलिए अगर आप मत्ती बाई में पड़ो पुलो क्या है मत्ती 22 में तो यहां पर आप फरीसी नहीं परीसी नहीं सुरी सुन्दूक की जो कहते हैं कि मरें का पुनरस्तान पुलो क्या है पैनी जो नियाब बंदा उसके लिए थोड़ा साहिए बात थोड़ी जी उसके लिए उखी है पर कोई बात नहीं हमेश्क से भी समगते चुके हैं हां तो अगरा मत्ती 22 की 23 से पढ़ो नोट कर लो लिका उसी दिन सुन्दूक की जो कहते थे मरें का पुर्णस्तान है ही नहीं उसके पास आये और उसे पूशा ही गुरू मुसा ने कहा था कि जधी कोई पुर्ष बिना संतान मर जाए तो उसका बाई उसक नहीं साथ बाई थे पहला विया करके मर गया और संताना होने के कारना अपनी पत्नी अपनी बाई के लिए शोड़ गया उसी परकार दूसरा तीसरा भी और सातों यही तक हुआ रहा है उसके सब के बाद वैं इस तरी भी मर गी अताची उठने पर वैं उन सातों में से किसक की पत्नी हो चुकी थी यह बात संदूक की जो कहते थे कि मरें का पुनस्तानी ऐसे यह मसी को उन्होंने इस यह स्वाल किया हां के मारे जहां एक इस्तरी थी मुसा की ववस्ता में लिखा है कि अगर बिना संतान कि आदमी मर जाये तो उसकी पत्नी उस समय का यह कनून था तो उसके भाई से तो उसने का वह दूसरे वाला भी मर गया तीसरा और सातों अब चीवटने के बाद यह किसकी पत्नी होगी उन्होंने ऐसा कहा और शुमसीनिया आगे से क्या कहा तो नतीस में लिखा कि येशु ने उन्हें उत्तर दिया तुम पवित्र शास्तर और प्रमेश्य की सामर्थ नहीं जानते इस कारण भूल में पड़े हो क्या पड़े हो तुम पवित्र शास्तर और प्रमेश्य की सामर्थ नहीं जानते इस कारण भूल में पड़े हो जहां Achorn T Radio ना उसकी सामत को ना उसकी पावर को कि शक्ति को जानते हो इसलिए भूल में भल्न भठके हुए तुम ऐसे कहने। क्या हो तुम भठके हुए उसने आगे कहा हैं क्योंकि जी उठनी पर वेन व्या करेंगे और ना व्या में धिये जाएंगे पर nowhere तुमने ये वच्छन नहीं सुना के वे येवच नहीं पढ़ा चो कर शीका है झालब साथ्या का परमेश्य जगूपकअ का परमेश्य यह am कर दोड़िया हुन काने कहसे ये सुनकर लोक उस थे चक से कित जो क्या हुए क्योंकि वह अपनी बुद्धी से वो चीज बोह रहे थें पर यश्टीन賽 उनकी बाद का एक बड़ा और दिया बड़ा उत्तर क्या दिया बड़ा उत्तर दिया अ इसी रिती से बाइबल की वहां से ऐसी बाते है चो पेध की बाते क्योंकि यह इसारी जो बाइबल अगर एक व्यक्ति अनपड भी इशु को मन से वह घ्रैन करेगा उसे मानेगा अनपड व्यक्ति भी कितनों को समझ आ रहे हैं आथ खड़ा करो हलाओ आथ अपना जितनों को समझ आ रहे हैं अनपड व्यक्ति अगर उसने इशुमसी को विश्यास कर लिया है तो उसे भी समझ आएगी यह क्या हां अनपड व्यक्ति को भी समझ आएगी यह ऐसा ऐसा घुदावन का प्रेम संसार से पर किसी ने पी-एच्डी की है वो भी निसमाज पाईगा यह क्या है कि समझारी न इसलिए शने का तुम बठके हुए ना तुम पवितर शाहतर और ना परमिश्य की सामध को जानते हैं हां वोलो क्या हो ना जानते हो इसलिए बठके हो क्योंकि ची उटने के बाद ना व्यां होंगे हां हम स्वरक दूतों के समान होंगे सारे यह नहीं के जैसे यहां पर व्याशादिया होतीं यही होगा अ इसलिए तुम जानते हैं यहां पर हम तử सर्व धूतों के समान होगे क्योंकि अब्रहाम इस हाग जगूप का परमेशे है वो मरे उंका नी वो जीवतों का परमेशे है इसी लिखा जितने लोग उसको परविशास करेंगे वो अनन्त जीवन तक ठीएंगे अमें वो मर्पी के आमसी में तब भी वो जीवत रहेगा एक डाory हैं economyगे अख रहेगा हैम हमlaट दिए हगे तब और जीवत रहेंगा अब तुम शरीर में तो बोलोगे मैं मर ग्या मैं किसे जिवत रहंगे यहीindi है यही तो सत्य है यही तो जीवन की सचयाई है जो परमेश्य चाहता है कि सब बचाए जाए जाए और सत्य को जान ले हां क्योंकि मसी में सदा का जीवन है बोलो क्या है मसी में सदा का जीवन है इसका अंतनी है बोलो सकता है मसी में चीना तो लाब है यह मरना भी लाब है मरना भी लाब है इसलिए उसने का वो अबरहाम इस सहाक और जोप का परमेश्व वो मरेओं का निए वो जीवतों का है कि भूच यह हम मरब ही गए तो मसी में जीवत रहेंगे बाइबल लामे कहती है जब वो आएगा हाँ वो लो क्या आएगा जब आएगा कि जाएगा तो जो मसी में सो गें मर गें उन्हें साथ लेकर जाएगा समझा रही है तो यह बढ़ा सकते हैं को लो क्या है इसलिए प्रेडित पॉल नहीं हम कुरंथियों में जाएंगे कि फस्ट कुरंथियस कि उसकी दो की एक किता है बाइयों जब मैं परमिश्य का भेत सुनाता हुआ तुम्हारी पांस आया क्या है यह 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 भेत है यश्मसी भी एक भेत है इस दुनिया के लिए यह शास्तर भी यह घ्यान भी इसको लोग कहते हैं कि यह जो फुस्तक है जो मैं भाय ले यह कि एसायों की जंगरेजों की नहीं किसी यह धरं कि बात मी परमेश करता है और आ थार्म क्ता की बात कर और खरता है और शमसी धर मनी वह धर मिक्था बनाने के लिए कहें-ग इसाल consistent कि valleys अजनाने के साथ नहीं आया क्योंकि मैंने वर्न कुरूस पर चणाए हुए मसी को शोड़ और किसी बात को ना जाना मैं निर्बलता और भें के साथ और बहुत धरत रहता हुगा तोमारी साथ रहा और मेरे वचन और मेरे परचार में घ्यान की लुबाने वाली बाते नहीं प्रनतु आ को लो गया है किता है जब मैं परमेश्य का भेश सुनाता हुआ तो शब्दों जा ग्यान की उत्मता थे नहीं आया है मैंने यह ठान लिया था मन में बुलो गया ठान लिया कि तुमारे भीज उस मसी बन कुरूस पर चड़ाए हुए इतुको उसके अलावा किसी और बात को न जानो यहां जानो नहीं आप में मन में अर और भी बातती हो तो वह कहता मैने मन में ठान लिया कि उस थाए मसी जो कुरूस पर चड़ाया गया मैं आप में से किसी और बात को ना जाना यह मैंने ठांगे है हाँ मैं निर्बलत और भें के साथ और ठत्रत हुआ तुम्हारे साथ रहा मेरे वचन और परचार में क्यान की लुबाने वाली बाते नहीं है हाँ परमेशे बड़ा सूना यह बड़ा सुन्दर है हां वेखो जी हां किता मेरे परचार और मेरे वचन में घ्यान की लुबाने वाली बाते नहीं है आत्मा और सामग का परमाने परमान मुले संगे चिन्ने जो तुमें शांस करते हो वो नजर आएगा किया करेंगा जो तुमें शांस कर रहे हो वो नजर आएगा इसलिए रोमियों एक की सोला और सत्रा में लिखा पारस कहता है में मैं परमेश का ये सु समचार सुनाने से लजाता निए क्या निए लजाता मैं परमेश का ये सु समचार सुनाने से लजाता निए क्योंकि पहले यहुती फिर जुनानी के नमित उठार के नमित परमेश की सामर्थ बुड़ो के परमेशकी सामर्थ है तो मैं सुसमाचार से लजातानी मैं श्रॉमातानी हं किया नहीं श्रॉमाता मैं श्रॉमातानी हिलोग क्या कहेंगेि एजो मेरी बहाइन जे गवाया डे रही थी इन अपनी बाबा सीर की हां ऐसंही चरी आते थे अगर कोई पूछते तो तो कहीं किसी को पता ना चले पर आज वही है इन्हों ने पता नहीं कितने औरों को बताया और औरों का जीवन बचाया है कितनों अरों को बताया है यह सत्ते को लो के कि इसने पोलेश कहता है मैं सुस्व समय चार से लजाता नहीं पहले यहुदी यहुदी का मतपल क्योंकि शुरू में इशोमसी के लिए यहुदीयों के लिए से पहले का बाद में चुना नहीं अन्यजाती थोनों के लिए उथार के नुमित परमेशक की क्या सामर्त है वो पावर है जो आप विशांस करते हैं जो मसी में काम करती है क्या करती है जो मसी में पर किसे करती है आपके विशांस से करती है किसी लिए लिखा आज का जो इमिशा है आपका विशांस को कैसे प्रभू की सामुद को परगट करता है कि बोलो क्या करता है आपका विशांस कैसे प्रभू की सामुद को परगट करता है आपका विशांस जो कि अज़ास किसी और कर निए आपका उश्यास करेका इसलिए जब उष्मन्ही के पास दो अंदे आए तो उसने कहां में तुम्हें चंगा कर सकता हूं इस हां झौन तुम्हारी नेचा ने क्या की है rigor है क्या किया तो लो झाय pocketsीशेष्ण एज आ रहे थे रिशे मसी के पीछे प्राइब भीन पर देखा बड़ी नेचा से चाहरी दुजिए में टुम्हें विशांस ने क्या कर दिया तुम्हें चंगा कर दिया अरे मैंने ऐसी है चीजें देखी विशांस में ऐसी गौईयां सुनी है मतलब amazing हरान करने वाले मैंने आया हो ऐसे लोगों के documents की सुनी है कि ऐसे उस पर ऐसे लिखा हुआ बदल गया कभी हो सकता कभी ऐसा परमेशे आपका बोलो क्या है ऐसा परमेशे आपका और वो सारे काम फेद से विशास से करता है इसलिए आपका विशास उस प्रभू की सामुद को परकट करता है क्या करता है बोलो आपका विशास प्रभू की सामुद को परकट करता है आपका जो आप विशास करते है किस पर किस पर करते हो मेरे पर मैं तो उसका सिर्फ दास हूँ जो इसके बारे बताता हूं, तो विशास तो आप किसका करते हूं, जो किसके लिए मारा गया, हां? जैसे उकुरंथियस की कलिसियां, में गडबडी होगी, तो वो कहने लगा, कुछ लोग पॉलस को मान लेंगे, कुछ अपॉलस को, तो पॉलस ने आके बताया, पॉलस के आया, अपॉलस के आया, कैफा के है, ये निरे प्रभू के सेमिक है, क्या मैं मरा हूं, कैफा मरा जो पॉलस, कौन तुमारे लिए मरा है, किसका तुमने विशास किया है, किसका विशास किया है, इसलिए आप कविशास प्रभू की सामद को परकट करता है वह लो क्या करता है आप कविशास जब आप यहन्ना चार की पड़ो तो वहां पे एक राजा का राज कर्म चारी जब ईश्वमसी के पास आया तो उसने का हे प्रभू मेरे पुत्तर के मिरत्तु होने से पहले मेरे साथ जल्दी चाल क्या चल मेरे साथ जल्दी चल जल्दी तो इश्वमसी ने उसे वच्चन दिया जहां तेरा पुत्तर क्या जीवत है क्या वलो सिर्वच्चन और वो बंदा विशास से उस वच्चन को लेकर एसे नहीं कुछ लो कि लोगों को पता नहीं और जिस्तिन ये चीज़ें आपको समस्थ आगी बोल के आगी कि आपका विशास ही प्रभू की सामत को परकट करें क्या करता है आपका विशास क्योंकि कौन आपके लिए मरा है कौन मरा है कि समझें हूं दास उसने सिविक तो इसलिए खड़ा किये उसने क्योंकि वो उनके मूं से वो बोलता है अपके लिए क्या वोलों क्योंकि उसे मूं भी तो चाहिए गिना यहां इससे तो वाज आएगी नहीं किसे आएगी कि यह टेंट से वाज आएगी इन पालोए की चाहिए में तो क्या करता है तो फैक मूंच आई इसलिए बडाओर कर यह मिसीव को कोई काम यह किसी कोई काम है प Chung AWS challenged कruce Dollis के यह तो यह भी यह भी मश्यt काँ यह काँ अगी des है किसके लिये किन इस्तमाल न कि इतय पूल लिए इटंटम ऐ li तरी बिचने लिए किसका कम करने है को गए किसकी सिवा करते हैं तुद उसके अगे और जो खोच इसक आपनी इसके सिवा करता हरें थेन्ट फ्टिया तो हमने पता था मिकि या स्टिचिंग काम कारते हैंखें पुछा उसी तरफ में उसी हालत में चैनल किया प्रभू का क्या निकार ने नहीं थीडिक एक्तिंज मेरे दरबं एभी नहीं थीडा भी सम्सक्राद नहीं गिली श्र पॉसी हालत में परभू के काम को को आपके बैठ नी के लिए क्गे कर आप अभी अभी उतना था तो क्या अ लूगी तो गय कोगी जbach तेर रहेंगे फटल की कोड़ी दिर तो सकते तो कि इंति इंतिजाम है समझरम थो उसकी आपKE बैटने के लिए सेवा का इंतिजाम किया अपनी दर्द में भी आसे और पर में देखा और उसने चुआ चंगा किया हां क्या किया उसने चंगा किया है तो परमिश्र सब को चंगा करना जाहता है, सब को Bless करना चाहता है, वोलो यह करना चाहता है, पर आप की शहांस से होगा, क्याहcji होगा की उच्छार कुछ होगा, कर दो श近 louder क्यों कि उसकी धार मिक्ता आजमने सुना के किसमे विशांस मी किस भे येश्य मुसीब पर अर्थाद परमेशे की धारमिकता परगटों अर्थाद यो इश्यू पर मतलब उसके नाम पर विशांस करनी से किसे पाई जाती है परमेशे से पाई जाती है वहीं पर फिसे जाएंगे कि तो कि अरुमियों दो में कि तीन की तो सबने पाप किया लिखा परमेश की महमा से रहते हैं 24 में लिखा प्रन्तु उसके अनुग्रह से उश्टकारी के द्वारा मसी इश्यू में सेथ में धर्मी ठहराय जाते हो उसके परमेश उसे परमेश ने उसके लहू के कारन एक ऐसा प्राश्ची ठहराया जो शांस करने से कारी कर होता है कि वह लो क्या होता है कि विश्वांस करने से इसको पंजाबी में पढ़ना ये 24 से इसको पुछल्दी से पढ़ ज़्दी से बढ़ लंबा विश्या है हम और आगे इसको लेकर जाएंगे क्या लेकर जाएंगे इस पर खुदा मन्ने मुझे बहुत वच्छन दिये कुछ बैठे रहोगे तो फिर त तर्मी गिने जांदे हन 25 जेहनू परमेश्वर ने ओधे लहू उत्ते नेश्चा करनाल प्राश्चित ठहराया ताँ जो परमेश्वर आपने तरम नू परगट करे इसलिए जो ओने आपनी खीमा नाल पिश्य ये 25 पढ़ देयो नो दुबारा से पढ़ो ये नू परमेश् प्राश्चित ठहराया तो जब हम उसके लहू का विश्रास करते हैं तो कारीकर का मत्मल होता उसी समें मुकाम आपका पुरस्यस शुरू हो जाता है यसे मलो किसी किसी ने जॉब पर लगना है क्या लगना है जो पर तो जिस दिन वो लग गया उसकी ड्यूटी उसी दिन से जाहेगी कि नहीं है मेरी बात समझ आ रही है कितनों को आ रही है मलो किसी ने जॉब पर लगना है तो जिस दिन वो पहले दिन जॉब पर गया उसी दिन से शुरू होगी कि दस दिन के बाद वो गिंती करेंगे ने बताओ मुझे हां दस दिन बाद उसी दिन ठीक है मनलों जो जो जॉब कर रहा है जिस दिन उसने स्टार्ट की मानला आज उसका पहला दिन है तो पहले दिन से उसकी बोलो क्या है जो उसकी जॉब है जो उसको एक महिने बाद जो सैलरी मिलने उसी दिन से गिनी जाएगी न हां अगर वो दो तीर को गया जाद 15 को गया उसी दिन से शुरू होगी दस दिन बात तो नहीं होगी तो सेम परमिश्य कहता है जिस दिन तुमने विशांस किया उसी दिन से ये कारी कर कारी कर मतलग उसी दिन से ये पुरसेस शुरू हो जाएगा काम करने लेगा आज तुम पहले दिन आयो आज तर्ट देगा आज भी अपना काम करेगा है मैं सची करना मैंने गयता है उसका वच्ण कहारा है ना देखो भई मैं फिर से आपको पड़ाता हूं कि अजय कि अजय परमेश्वर आपने तरम नो परगट करें यह धरम की बाता तो यह थोड़ा पंजाबी में आगे पीशे हैं तो यहां पर लिखाएं उसके लहू कि कारन ऐसा प्राश्ची ठहराया जो शांस करने से कारीकर होता है किसी होता है विशांस करने से जो आप विशांस करते हैं पहले दिन आयो तो आज से यह प्रसेश शुरू है तुमने आज जोब स्लेक्ट की है आज पहले दिन गए हो तो उसी दिन से उसी दिती से परमिश है वह लो क्या है तो आज से आज से क्या चाहते हो परमेशन से उसका परसेस आज से शुरू है म dönौ के उसका में साइस करनीसे कारीकर जो होता है उसका TW अने का आज से शुरू है कि त्यार ओ तो धन्यवाद करते रहना डिशो मुषी इए पहाड कोऊच्छ और समुन्दर में जा पड लिए हैं फोल जैना करना संध्य करना जो कुछ तुम प्रात मांगते हो परतिति कर लो विशास कर लो तुम्हें मिल के इतने लोगे शास कर तेमिल मुझे । हां कि मेरे पापों के लिए काउन कुरूस पर मारा गया है किसने मेरे सारे दुखों को कुछ पर उठा लिया है किसने मुझे अजादी दे दिये किसने मुझे तमाम दुखों से मुक्ति दे दिये इंवार के लिए आंगी कार करो धनेमाद करो इंछे मंगो खुदा से तुकिए उसका वचन मेरा नहीं है उसका वचन है की अ 1947 कवचन कहता है कि आज से उसका श्रास्तकारी कर होगा आज से वो अपना काम करना शुरू करेगा कि अगिकार करो सुचन से इतने ओनलाइन में वो भी अगिकार करो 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 करो आज से मैंने कहां कि कार करो इस अगले मंत तीस तारीक तक परमिश्ण आपको बड़े कामों का रसल्ट देगा उसका परसेस आज से शुरू है मैंने कहां उसका परसेस आज से शुरू काओ पर नेस्ट मंत तीस तारीक तक आपको बड़े रसल्ट देगा मैंने का आपको बड़े रसल्ट देगा आप खुदाबन के बड़े कामों को देखोगे बड़े मराइकल्स को देखोगे बड़े चमतकारों को पूरे होते हुए देखोगे बड़ी बीमारियों से शुतकारा प आते हुए देखोगे हम मरे वे अंगों को ची कि उठते हुए देखोगे dog क nach the leg Genau please I'd like old girl on the car babe और अपने इस्तानों पे खड़े हो जाओ अंगिकार करो इस बात का और अपने इस्तानों पे खड़े हो जाओ क्योंकि ये दिखाई का परमेश्य है क्योंकि हुमारे साथ है हमारे बीच है बाइबल कहती है जहां कहीं उसका आत्मा है वहाँ पे अजादी है कर दो जर्चें बहुत हैं पर वहां पर जाओ जहां पर खुदावन का आत्मा काम करता है जहां पर जिवत वोर्ड है जो किसकी और से आता है हाँ यहना देखो कर यह पास है कुछ लोग शरीर में रते हैं नहीं दूर बढ़ी है कि बलो कैं दूर बढ़ी में एक जिवत चर्च दिया को जीवत चर्च दि आपको जीवत जटी यह और उपर से एक और भेत इस मुनस्थ्री के उपर खुदावन के परकाशन का क्या है बोलो वो कैамен पॉजिटिव शांस एक अच्छा अंगिकार और पॉजिटिव फ्रेयर यह और भेत जो पर से यह तुम्हें कितना खुष्ष उना चाहिए? बहलो कितना खुश होना चाहिए कितना उना चाहिए हां अट जिखो मेरा अथ ने कहोला रहे ह dor किनना खुश होना चाहिए अब यह सोचना चाहिए यह दूरे हां यह next month जो यह next month है यह 30 तारीफ तक आप बड़े कामों को पूरा होते देखोगे मैंने का बड़े कामों को आप जो आत्मा में हैं वो धन्यवाद करेंगे जो शेरीर में वो मुझे नहीं पता आप मैंनी बुच्कुर को लूँगा विशास करूंगा परमेशन उन्हें भी समझ दे चुका है मैं उन लोगों के लिए विशास करूंगा जो भूल जाते हैं वर्ड को शोड देते हैं मैं आज उनके लिए विशास करता हूं कि खुदामान उन्हें भी समझ दे बुद्धी दे और इस ब्लेसिंग वर्ड को जो नेस्ट मन जिसमें हम हमनी पूरी लोग जो उसकी खुशी के लिए कठे होकर हम इशुमसी के आने के उसके जन्म को करती है तो आज मेरा विशान Mey उसके व्रीट का अब को बताऊंगा मैं क्यूं सेलिट करती है वर बस आपके लिए इतना के तीस तारी है यह नेस्ट क्योंक्य आज नी में नेस्संडे प्रभु भोस्त भी है और जो विशा आज हम आज हम जो आज ये फेट का विशा अमने शुरू किया है ज़ैस संडे भी हम सुनेंगे और मेरा विशास है इससे आँ परमेशे की जो धार्मिक्ता समझ आओगे और आप परमेशे से कैसे काम लेते हैं परमेशे कैसे करता है अब डबल याशिश होंगी तो संडे मैं अनौंस करूंगा नेस्ट मंथ के लिए कि अपने क्या करना है इसलिए कोई भी नेस्ट वीक की जो अगले हपते संडे की मीटिंग है मिसमत करना उसे मिसमत करना मुझे बता है कुछ लोग आया है तो बोलते चलो कोई बात नी आपको बड़ी बाते देने वाला इसंडे परमेशा थेंक यू जीजस करते हुए धन्यवाद करे परमेशे का अपने हाथों को हलाते हुए थेंक यू जीजस करते हुए इसका धन्यवाद करते हुए आज की इस पवित्र मीटिंग के लिए जब बातों के लिए उस अलिश्प आप्तु पवित्रा आत्मा का स्वाकत करते हुए धन्यवाद करते हुए ज्यूंत गरतु कि गहां नहीं है कि दो टो करने निल्ए है बाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबाबा के लिए तियार है आप त्यारो वह वो हमारे वेद से आपका विशांस नी प्रभू की सामत को परकट करता है इसलिए पॉलस कहता मैं मैं जब तुमारे पास आया तो ग्यान की उत्मता और शब्दों से नी मेरे ग्यान और परचार में ग्यान की लुबाने वाली बाते नी आत्मा और सामत का पर्मान है वो सबूत है आज वो सबूत अपने बड़ी गवाईयों को आज सुना ये वही वही प्रूफ है, वही सबूत है, जो आज अपने तीक वांजा सुनिया, और और सुनोगे, मैंने का और सुनोगे, अपनी आखो को बंदर को और खुदा बंद की और ध्यान लगाओ, अपनी आखे बंदर को और खुदा बंद की और ध्यान लगाओ, अगर आप शास करते हो कि वो मेरे बापों के लिए मारा गया, गाडा गया, तीस दिर मुर्थों में से ची उठाएं, उसने मेरे सारे बाप, मेरे सारे दुख कुरूस पर उठा लिये हैं, उठा कर ले गया है, हर सौली का अंतो उस दे कुरूस पर है, हर बिमारी का अंतो, in the name of Jesus, हर दुष्ट आत्मा क आस अंतो, मैंने का हर उस्तुष्ट आत्मा का अंतो, हर ओ बुरी आत्मा हैं आपको शोड कर आचाती रहे, in the name of Jesus, हर सापों की, जादू की, टूने की, चनवरों की, विप्याचार की, वो सारी की, सारी दुष्ट आत्मा हैं, आपको शोड कर in the name of Jesus, out, say out, आपको छोडे औ आपको छोड़े और चाए हर अंदकार की गंदी आत्माई आपको छोड़े और चाए मैंने का छोड़े और चाए और असाद हो जाओ चंगे हो जाओ कि एजियों, अच्छाद हो ज possession हो जाऊ इस बाध house के आथमा ही हैा जो भी गुपत रूप में आपके शरीर में काम कर रही है इंदा ने को जो घुपत रूप में आपके शरीर में बैठी है आउट, आउट, से आउट, से आउट, से आउट, से आउट, से आउट, मेरे साथ मिलकर आउट करो से, निकालो जो आत्मा हैं, जो रात के समय आपको दबा डालती हैं, आपको गंदे सपने आते हैं, आपको दबा पड़त श्यतान अगर आपके साथ रॉंग र लेशन बनतायां in उसे आउत करो, आज आपको छोड़े और आजड ऑर आजड़े आज़ाद हो जाएं, मैंने का आज़ाद हो जाएं, चंगे हो जाएं, इन नेव जीजस, मरे हुए अंकछी उठे इश्व मसी के नाम से, आपके हट्टियां जो सुकी हैं वो फिर से हरी हो इश्व मसी के नाम से, जो हट्टियां काम नी करती वो काम करना लगे इश्व मसी के नाम से, रेसीव करो, ग्रेंड करो, मैं कहता हूँ जो हट्टियां काम क काम करने लगे पुल जो हटिया कामनी करती वह काम क्रने लगे मैं जो हटिया सुख गई है जो कर दे वह तल हो चाहिए तल चाहिए नम से मैंने का сем streaming के मैं से development इन अप्चीस इंड़ नेम अप्चीस अफ्चीस हार म्रेवेक रुबुट तीँ थिट रुरेट के 90 में ग्रीश निया मोग्रीस आई घ्रिषा जाहिं वो क्रीस आए आपके गुटनों में और आपके कुटने इशु के नाम से पूरी तरह से काम करने लगे इन दर नेम अब चीजस इन दर नेम अब चीजस जितने सर्वाइकल के रोकी है मैंने का जितने सर्वाइकल के रोकी मोहील हो जाएं चंगे हो जाएं हील हो जाएं, चंगे हो जाएं, जितने इस सर्वाइकल के रोकी मों हील हो जाएं, चंगे हो जाएं, चंगे हो जाएं, चंगे हो जाएं, चंगे हो जाएं, दमे के रोकी, शूकर के, बीपी के, कैंसर के, एच आईवी के, काले पीलिये के, सबसाद हो जाएं, शूट चाहें, ऑबसर की तके रोगी गुटतरों को के रोगी नशे की दुशन आत्म हम एं मिलते इं दर चीस ते चैनि पदने आम से हिलो जाओ इ accomplished चंगे हो जाओ, फीलो जाओ, चंगे हो जाओ, मैं आपकी कंदों के नीचे की गर्दन के नीचे की हीलिंगों होते हुए देख रहा हूँ, रसीव करोर खुदा मन का रूँ आपको आत्मा शूरा आपा जाद हो रहे हूँ, मैंने का आपा जाद हो रहे हूँ, आपके नीचे क आप ये धड़ के नीचे की प्रॉब्लम को परमिश्य को में शूते हुए में देख रहा हूं आप ये नीचे के धड़ की प्रॉब्लम को परमिश्य को में शूते हुए देख रहा हूं और आप हीलो रहे हो मैंने का आप हीलो रहे हो आप चंगे हो रहे हो जितने back pain के रोगी है, जिनकी रेड की हटी के मन के दबे है, रेड की हटी में तरद है, हीलो जाओ, हीलो जाओ, हीलो जाओ, चंगे हो जाओ, हीलो जाओ, चंगे हो जाओ, सारे सिर के रोग चाहिए, मैंने का हर प्रकार का सिर का रोग आपको शोड कर जाता रहे, हर कलेश की आपको छोड कर जाती रहें, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, आपके बच्चों का कैरियर अच्छा हो, मैंने का आपके बच्चों का कैरियर अच्छा हो युशो मुसी के नाम से, आपके बच्चों का कैरियर अच्छा हो युशो मुसी के नाम से, मैं कुछ बच्चों को उनकी education से जिसे वह प्लेस होते हूँ देख रहा हूं कुछ बच्चे अपनी पढाई को लेकर वो परेशान हैं पर मैं खुदाबंद के रूप को उनके आत्मा को शूते हुए और उने bliss होते हुए देख रहा हूं आप गवाही से आओगे और वो इस तीज से परिशान है अपनी अपनी एजुकेशन को लेकर अपनी कुछ बच्चे अपनी पड़ाई को लेकर पर मैं खुदाबंद के फेवर को आपके उते उपर आते हुए देख रहा हूं और आप गवाही देगो इस शुमसी किना मैंने का आप गवाही दोगे मैंने का आप गवाही दोगे गवाही दोगे बड़े एफेट से विशांस से दन्यवाद करो अगर बड़ी जिंग्याई आज को परकट करना जाते हो धन्यवाद करो मूझ से अच्छा अंगिकार करो यस यस खुदाबंद बोलो ये परमेशे तेरे यहाँ चाहि आज ने रखे जाहा अब आए पर्छे दिन कीो नहीं आए मैं तो कि अंत को में एक बाई को उसकी गर्तिन नीचे की प्ररॉब्लम से फुर्ज़ आवा अधेता। मैं एक बाई को उसकी गर्दिन के नीचे की प्रॉब्लम को फ्री उते हूँ देख रहा हूं और वो नया है तो भाई कर रहा है । यहार फ्री कर रहा है emphasizing कश्छा को नगिरा जो कि धा है क्यों नहीं नेम अब जिदने में में आ giàं जितनी प्रवोड में वो सब चली जाए तमा मैं प्राइड ज्यू के रूच regard उसका जरु Серओ हर बंद पिरिट खुलें और जितनी पिरिट्स की अलेगल परिकार की प्रोब्लम है आज येशु के क्रूस की सामर से मैं अंत करता हूं मैं करता हूं रसीव करो आपने श्रमाना नहीं है खुदाबंद का फेवर उसकी सामर आपके उपर आ रही है touch touch the Holy Spirit in the name of Jesus touch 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 the power of Holy Spirit in the name of Jesus the new Lord God the the Kiddarabha के उस रूख को आपकी अलग अलग पिरिट्स की प्रोब्लम से आपको प्री होते और शूते हुए देख रहा हूं या खासा करा बाबाबा लाहू सम्मिनी अंदरे ख्यार बाशा में बाते करते हुए नुशक करिया तेरे लाहू सम्मा बाबा बाबा वो कहता प दुख को मैंने देखा है मैंने आज तेरे दुख पर दृष्ठी की है जो मेरा दास पोर रहा है उसका विश्रास कर वो मैं हूं और मैं तुझे अज़ाद कर चुका लाथा सिंदा रीज सो खोरा बाबा बाबा और ऐसा हो चुका है मैंने का ऐसा हो चुका है मैंने का ऐसा ह यह चोका है कि आ इम फिसे ची उठे इन दर नेम आपजीजस जी उठें ची उठें ची उठें ची उठें ते स्थी प्रो स्वात्य्कore WiFi एकरन भुद हुण हे एक और है की वहाई भुदा मत भीर आत्मा मुझे बोर रहा है कि वह कुल बहुत सरी बहनों के जो पिरिट्स के कारण वो बीमार हैं उनकी प्लैसिंग रुपी है बहुत बहुत चीजों के कारण उनके कुछ प्रॉबलम है पर खुदवन्द आज आपको शूर आए शूर आए शूर आए आप बड़ी कवाणया दोगे मैंने आप बड़ी कवाणया द हो गें धन्यवाद करो दिल से दिल से दन्यवाद करो खुदवन्द का दिल से धन्यवाद करो आज उसकी क्रूज की सामर से उसकांव चुका है अजय को खुदवन्द आप सो ग्रुस शखरव नीन दरे कना लाबोरी अस्षी में बड़ी वे वे बड़ी से अपने शुका बबबबबबब लोबुरी सिकाबा नी जॉंद राइ बड़ी बड़ी और बड़ी नहुसमरी आनले लाहुसु अका बड़ी अले प्लेसिंग द वाय को सुना है अंगीकार करो क्यों वह परमेशन बंद रस्टों को खौलने वाला है वह ही परमेशन जिसने अपने लोगों के लिए लाल सुमंदर को फो बाग कर दिया है वह आपके लिए भी सारे बंद रस्टों को खोलेगा मैंने कहा आप वो आपके लिए भी बंद रस्तों को खोलेगा बस अपनी एक काम करना है कि उस खुदावंद के लिए अपने मन में ठालना है जैसे पॉलस कहता मैंने मन में ठाल लिया कि स्वाइक रूस पर दिये हुए मस्सी को मैं किसी और बात को अपके जीवन में न जानू क्यों कि वो ही एक है जो आपको उच्छा करेगा आपको प्लेस करेगा अपके पंद रस्तों के खोलेगा एक बाज को वो बच्चों वाली अरत को बनाएगा मैंने का एक बाज को वो बच्चों वाली अरत को बनाएगा और इक गाल को वो थनी बनाएगा एक अंदे को वो त करेगा in the name of Jesus वास भी करेगा मैंने का वास भी करेगा और वो करने के लिए आपके पीचे आपने अपने पोड़ी पर हाथ रक्लो इन दरने अप्जीस सब खुदबन की सामर से श्वय जाओ और ही लो चाओ तच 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 अच्च्च्च्च्चॉअ एज़ोग इजडोफ रूफ से दुष्ट आत्म्हें पन्वेशेंd ज़ड़फी दूद्धध की आस कोड़ा की नियुनिया है coming apart पतियों के परेशानी को देख रहा हूँ रसी करो इंदा नेम अप चीजस रसी करो इंदा नेम अप चीजस आपके पती बुरे नहीं है वो पाप है जो बुर्याई के जड़े हैं पर आज अपने वचन में सुनाएं कि आ वो येशु का लहू हमारे पापों के लिए प्राश् आज से जो अपने उस पर किया है उसके लहू पर उस रिशुमसी पर वो कारीकर होता है वो कारीकर का मत्पल वो आज से ही आपके पतियों के आपकी फैमिलियों से आपके बच्चों के जीवन में वो काम करने के लिए कारीकर हो चुका है इंदा नेम अप चीजस इंदा नेम कर रहा है वो अंदर वो पाप है जो अंदर काम कर रहा है और उसी से उसी से मैंने का उसी के कोड़ों से उसी की मार से आज आज आप चंगे हो मैंने का आज आज आप चंगे हो इंदर नेम अप चीजस मैंने का आप चंगे हो इंदर नेम अप चीजस सब शूट जाओ एक साथ सब रोकों से, हलातों से, बीमारियों से, परेश्यानियों से, और असादो जाओ, असादो जाओ, असादो जाओ, असादो जाओ, असादो जाओ, असादो जाओ, in the name of Jesus, free, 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 आवयाज्न कु HU дорो आमें है ठीच में। चेक रो आपको उठो बैटो जो नहीं होता बोकल जल्दी से क्योंकि अगर अपनियासद मन्से यह यह बढ़ा।кारी यह परमिश्रकी देखा तो चेक करो ज्था थनिवाद करो और जल्दी से आओ जल्दी से आओ जल्दी से बाग कर, जल्दी से जल्दी से, डरो नहीं, शर्माव नहीं, चुपी आंस, खुदवन नहीं, उसके रूप के आत्मा नहीं आपसे बात की है, जितना भी काम लिए, चेक करो, अच्छे से चेक करो, जितना भी आपके जीवन में जोकुष हुआ, ज आपको नहीं पता लगे का तो आपको कैसे लगे का अच्छे से चेक करो अपने बच्छों के लिए जो भी आस अपनी इस बड़े नियम को समझाएं अझे चलिए चलिए चेक करो अजले हूँ कि देखो टे-चोटे-चॉ टेखो अच्छे से देखो कि दिखो लगदी को सब एक है और से मजित बोल्ठ इस इसी एव नियुक्त है के साथ भी पृमिश्फन कर चुका एं मैंने का, same इसी रिती से, जो online ने, उनके साथ भी ये हो चुका है, Amen, Hallelujah, Hallelujah, कितने जन्न आज सुषास करते हैं, जो कभी भी आपको सेम, मैंने का, कभी भी आपको सेम, नहीं रहने देते हैं, करते हो विशास, इसलिए मैं आपको कहता हूं मेशा त्यारी और विशास के साथ हो, कैसे हो त्यारी और विशास के साथ, क्योंकि परमेशा की हसूरी कभी भी आपके चीवन को सेम, खुश कितने, खुश कितने, हुश कितने, हां, सुनो, कई बार क्या होता है, कि जब हम, मैं हमेशा कहता हूं, जिसे कुछ काम तो हम तुलंत गवाही देते हैं और कुछ काम यासे आप रस्ते में जाओ गे यासे 10 कोडी जो 10 कोडी श्रुमास है तो श्रुमसी ने कहा आपको जाजकों को दिखाओ तो एक वापस आया और उसने परणाम किया अज्टा कोई तो यह दर्स अच्छी किया नियों कि एक युकर्सते में जाते जाते उच्छा होगे अपनी कौर से उसी रीती शे आप रस्टे में वी जाते जाते ही लोगे शाम को गयाज रात ओगे कलो गे पर सूघे सबों गे हैं और सब कुछ होगा जो आप श्वाइस करते होगा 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 सुनो एक चीज याद रखें नितिवचन 15 में लिखा उसकी तेरा में कि जो दखे आरा है तो अभी भी उस्ट पर शॉस करके जो आपके दुख के लिए मारा गया है पर फिर भी वो अपने दुख पर मन लगा कर बैठा पर फर मिष्हनिक पर दुखे आ है जो वो खुद है मैंने तो उसके दुख से अपना बेटा देकर आजाद कर दिया कितनों को समझ आ रही है कि मैं देख रहा हूं कई कई आसे सुन रहे हैं कैसे सुन रहे हैं ऐसे है को गया कुछ के मिल गया है है हां इरी अध्या है जो आप के दुख के लिए क्रूस पर मारा गया भए तुम क्यों दुख्यारे बन रहे हो तो फिर परमेश आपको कहता नित्वचन वहता 15 की 13 में दुख्यारे के दिन दुख बरे रहेंगे जो इस पर विशास करके भी अभी भी अपने दुख पर मल लगागर बैठा यह केसे हो गाँ यह देखो एका ना में का जो थस्टे के मिटिंग में आये यह थे यह टुख घनके बेटे के गवाहि देनी हमने की आतो से इसे पर इनके साथ वाली जो सिस्टर को बेजो आये हैं मूंके साथ कि सुनों एक चीज में आपको बताता हूं आजो आजो बच्चे आए के नहीं आए वो आए उनके सांथ जो सिस्टर जिसकी जिसके बच वो प्रेगनन टेयार रो ड़क्टर ने बोला के उसके बच्चे के दिल में शेक है ऐसे करके वो बोल रहे तो आप आप को निरे मैं बोल आप आगे आजाओ आगे जल्दी से वो दोन्यों को सुनते हैं क्योंकि आज जो फेट का बड़ा वच्च ने तो समझना पड़ेगा यह शांस करती है बच्ची आज आगे आजाओ बच्ची आगा यूक्कि जो खड़े लोग हैं आज उपर आजो यहां पर आओ आओ अम ब और खाश करके तब जब उसकी उपस्ती मेरे साथ होती एक थम से तो सुनों यह इसका पहला पहला बच्चा भी आपका उसके दिल में शेक ता तो उसकी डेथ होगी तो सुनों उसकी क्या होगी डेथ होगी अब मुझे यह थरस्टे की मीटिंग में मिले और यह उस बात को लेकर कि इनकी फैमिली वाले कुछ से से बोर रहे थे ऐसे थोड़ा होता है न तो यह बड़ी उधास्ती और रो रही थी मैंने का यह कहां पर यह चीज लिखी है कि तु सबने हमारे सारे दुक्रूस पर ले लिए क्या ले लिए तो तुम कियो रोघे ओ बता मुझे किस काम के लिए रो ते फिर उसका पॉलस कहते हैं उसका इसका मरना वेर्थ है तुमरा विक्शास करना वेर्थए झांट पर परमेशे का बच्चन कहता है कि मानो जुनित भूस में पार्टी में वह अनन्द करता है तुम अनन्द करो तुम अनन्द करने के लिए बलाई गए तुम्हारा काम सोचना नहीं है कि मेरे बच्चे के दिल में शेका और डक्टरों ने बोला डक्टरों ने बोला जिस पर मे क्योंकि घर में बच्चे को रचने वाला कौने बनाने वाला कौने सबब देशी कहता है एक गरवती के पेट में बच्चे की हट्डियां कैसे बढ़ जाती है किसी को नहीं पता डग्ट तो सिर्फ पढ़ लिकर अपनी डिग्री लेकर उसका इलाज करता है कुछ ऐसी चीजें हमारी बॉड़ी के अंदर ऐसे पाट जो को कैते यह बस ऐसी है पता ही नहीं एक पैंडिस की नाड होती है जब उसकी प्रोब्लम होती है तो उसे निकाल देते हैं और और ऑनों कैते यह फाल्तू होती है ऐसे कैसे हो सकता परमिश्व फाल्तू चीज उमार तो मैंने इसे का रोना नहीं आज से रोना नहीं तेरे बच्चे का जो शेक है वाज से ही देखो मैं यह सारे सामने मैं इसी फेत से सब कुछ करता हूं और तेरे बच्चे हाथ रख लें अपने बच्चे के पेटपन इंद नेम अप चीजस सबंदकार की शक्तियां आउट गयां मैं परफ्रश आउट जैओ सब जैदू के टूनेगैए है हैं हर शेतानी आत्म की इसने इसके बच्चे के दिल में शेक किया है चल-शेतान गंदी आत्मा इसके पच्चे कए उसके दिल से आउत करता हूं तुझे शक्षक री free in the name of Jesus be healed be healed be healed be free in the name of Jesus touch free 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 तो अज़ाद है आज से रोना नहीं है आज मुठ्याई बांड नहीं है यहाँ पर भी अपने अपने सारे रिष्टेदारों को अपने गली माले वालों को जाओ जाकर जाके मठ्याई बांडो परमिश pandemie से दिल का शेक भर चुका है आज से वो भर चुका है ओके आज से रोना नहीं है क्योंकिर रोतें लो हो हैं जिनके मर्गें हमारा यिशु मरानियों जीवत है हम क्यों रोए रोते वह हैं जिनका मर्गें जीवत है आपक्यू रोई दिल अब क्यू रोई हम चलो थोड़ा सा वो गाओ नचेनेनु दिल कारता ह। सुनते हैं गवाईया भी क्योंके परमिश्न आन्न्द दिया है तो फोड़ा सा करना चाहिए दो तो मंगूँ दो तो मंगूँ थोड़ा साइए जलदी से बस जलदी से ठीक है ओके गार वेस्यों परमिश्ट कुछी मैंनू यसुने बखाईये से खुशी मैंनू यसुने बखाईये से खुशी मैंनू यसुने बखाईये सेली लुशी मैंनू यसुने बखाईये ऐसे कुशि मुच एक पर एये पोजेरखवी कितरिय का टवाय के नचिने दूद करिदा यजी दुआय दूद उबसका मेरे अंदरे उठी अभाग न बोलेया नच यजी इपने बोलेया कर्ढकर आओ एल डर आओ एल और इन ऐलों तोल नाओ फजट एलो टे ön कर्ढकर आओ एलों लडोल seven ऐलों हो डिलेयो खजी लाव ठससा कर रोलो आओ एलो आओ नथ ड़्ंद एलो आओ ड defडड़ एलों कर्ढकर वालों नियसीव गालों बागल हो जीवाना हो बागल हो जीवाना हो अधनिया वहता तुम मसी के लिए बागल हो जीवाने हो बागल हो जीवाना हो दिलागा हो, दिलागा हो, तेरे इशिकते गंगुरू पागे, तेरे इशिकते गंगुरू पागे, ता उद जिरे नच नाच नाची येरे इषिक्ते कुझ्दूरु उपार ना उद दरবके दाझनाजी इनल्था प्यार मेरे दिल मित पारिदे येरे इसु तेरे जाति नाचा अजया जादा, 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 आजने यह सबती दे आजने कृषिया दे हानु अर्णामूलाई आमें हालिलुया कितने लोग उसकी आत्मा से बर गे हाँ हम क्यों रोएं क्यों रोएं हम रोते मुह जिनका मराग होई मारा यिशु जीवत है हम अनन्द करेंगे कहें कैसी भी सुचेशन हो कैसे भी हलात हो तब भी हम अनन्द करेंगे यही खुदा का वर्ड है और यही आसे कारिकर होगा हर एक के साथ ऐसा होगा हमें हाँ बताओ थोड़ी सी गुवाई यह जल्दी से हालेलोईया दो प्रेरेज जी जब सुबे यह उठे थे और उस समय इनका राइट सेट के जो गुटना था उसमें बहुत ज़दा दर्द हो रही थी जे पतारे के जो गुटने में पीशे के और से इनका गुटना बैंड नहीं हो रहा था और राइट सार की बाजू में भी बहुत दर्थी संक्ती में सुपे जब उस समय भी ऐसे ही प्रॉब्लम थी और जैसे जबता रहे हैं अभी हीलिंग वर्ट को रने रेसीव किया उसे समय प्रभु की ग्रेस इनको शुआ भी जबतारी कि जो इनका घुटना बैंट नी हो रहा दिखाओ दिखाओ करके पहले कि इतना नहीं होता था बैठ जाओ बैठ जाओ अपनी जगे पे कोई बाती सुनते गवाईया बैठ जाओ खुदा बंद आपको बर्कर दे सबको कि अरे कोई जाएगा निए अभी मिटिंग फरी नी होई जो बार गेट पे हैं कि द्यान से सुनो अभी मैं बहुत इपोर्टन बात आपको बताने बाला हूं कि ध्यान रखो जितने विलेंटी रहें जो यहां पे भी है ठीक है अभी कितना होता था पहले यहां तक होता था अपने कोशिश की नहीं हो रहा था आज खुदावन के रूने आत्मन शुआ त तो कहां तक गया तारीह कर जोर से जोर से सुन्हें आए जगो दा आмовि डाइटा यह सुन्हें आए जडओ दान्ति हैं हालीलुए आप आजिए जैसे आपने बोला था कि अपनी बोडियों पर हाथ रोखो खुदावन का आतम आपको टूच करने के लिजा रहा है इन ब्रदर ने अपनी बोडी पर हाथ रखा और ये बता रहे है कि आज पहली बार खुदावन की ग्रेस ने इनको टुच किया है अज बहुत खुश हैं अज हालेलुया तो प्रेरे जे बहन बतारे के इन के राइट सड जो गुट है हाथ का जब बतारे के जे काफी टाइम से भीमार रहती ते तो इस ता मिंज्यक्शन लगने के कारण इनके गुट में बहुत ज़दे शे मिने से दर्द होती थी और पुरा हाथ पूरी तरह से खुल नहीं पाता था और कोई भी जब घर का काम करते थे बारी चीज़ उठा नहीं सकते थे अभी जे बतारे के जैसे आज प्रभु के दास हीलिंग स्प्रेयर का रहे हुँ सब इन्हों ने अजर विश्वास किया वर्ट को रसीव के जब बतारे के अभी जो हाथ में दर्द थी अजराने ही थोड़ा अजरा रिग्धा ही अलब ऐसे रहता था मदला पूरा ने खुलता था लिए उंगलियां साथ रहती थी असे जुडी रहती थी एक अगुठा क्या रहता था था एव पकरा ज़ ऑन्य अशे जुड़ेया था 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 निचे गो रहता था और अभी अभ तो इस चीज में इस नियम में आपने बढ़ना है आज अपनी सिखा है ना इसको हम और लेकर जाएंगे इस तरस्टे संडे और लेकर जाएंगे ठेक है तो इसमें अपने बढ़ना है फिर देखना लंगडा धोड़ेगा अगर समझ आगी तो यह सब बड़े-बड़े काम होते हैं समझ आ रही है क्योंकि शांस ना होने से आपकी हिलिंग आपके बहुत सारी काम रुके रहते हैं और खुदामन ने मुझे कहा है कि क्योंकि जो आपको चाहिए परमेश्यों वही देता है बताओ बताओ जोड़ी सब हाललुया आप उस्सचे पांच-छे दिनों गें इनकी गर्दन में बहुत जाधी दरत थी जिसकी वज़ते उसके वज़ते ये बहुत परिशान थे लेकिन आज से बीजी बता रहें कि जब आप बतारे किस दरस से ये बिलकुल अजाद हो चुके हैं। हालेलोई याद प्रेरे जे बहन बतारे कि इनुने इस 24 तरी को अपनी रिपोर्ट कराई थी जिसमें इनको टाइफेड मुखारों इनके सेस्थ की प्रॉबलम आई है। और जे बतारे कि जैसे आज प्रभु के दांस के मुख से वर्ड जाया था कि जिनको टाइफेड की प्रॉबलम है जै आज इस वर्ड को अनुने रसीव किया जे बतारे कि मेरी सब रिपोर्ट्स अभी नॉर्मल आएंगी और जे गवाई के साथ खड़े होंगे। इसा हो चुका है ना करी परिवाद किसे गल्दी अजिसकी वज़त से गर में बहुत जादा कलेश होता था और आज जे विश्वास करते हैं कि जो मेरा हस्वेंड ड्रिंक करता है आज जे विश्वास करकर जाते हैं कि वो ड्रिंक की आदत वो शोर चुके हैं सुन में मैंने अपको सब्स कर इंगे आपकी बच्छे मुरी निए इस आप उन से लड़ा के कौली वैल कहती हमारी लडाए किसी इनसान से किसी है उससे लड़ हां इंसान बुरानी यह वह पाप हैario अंधर है जो नही काम कर रहे हैं जो बाप कॉइंधर वर अन्दर काwny कि आज से यह परसाइश शुरू है कि मुले मैंने का आज से परसाइश शुरू और अब सब गवानिया दोगे पड़ी हैं में बताओ बताओ नेस्ट नेस्ट रवधी हाललुया पॉसर यह सिस्टर बता रहे कि आज सुबह इनको बहुत जादा फीवर था और कॉल और कॉल्ड भी था जिसकी वसे यह बहुत परशान थे आज विश्वास के साथ परमेश्वर की हजूरी में आए और इन्होंने आज हीलिंग वाड कर विसीव किया अब इस फीवर की प्रॉब्लम से कोल की प्रॉब्लम से अज़े बिल्कुल अज़ाद हो चुके हैं यह सुदी खजूरी विच्छूंदी पर साथ शिपावागी आज है लो या तो प्रेज जी सिस्टर बता रहे कि एक हफता ओगे इनके बैक में बहुत ज़दा दर्ज रहते थी जिसके का अज़े जुख नहीं सकते ज़न काम का सकते जबतारह जैसे एजके हीलिंग स्वर्ड के दरशी कि अभी जैनलेज जुक भी सकते है सब्सक्राइब हो जुक और लिए अर्दमाद करो बॉत है यह ज़िए में सब्सक्ति नहीं कोई बात नहीं है हाँ ऐसे भी गुटनों के बल भी नहीं बैठ सकते थे प्रात्ना नभी नहीं होती जाता था मुझा दर्द होती थी और अपनी चेक किया भी ठीक है ओके तारी कुरो जोड़ से जल्दी से जल्दी से हालेलोईया तो प्रेरे जीजे सिस्टर बतारे के रात कर राज से बतारे के इनकी लाट साइड बाजू में बहुत जदा दर्द हो रही थी और जब जे सुभी उठे जब अब तार की बाद में वो बाजू उपर भी नहीं जा रही थी और जिसके कारजी गाफी परेशान दे जब बतारे संक्ति में उस समें भी दर्द हो रही थी लट साइड कितना नहीं जाता था उपर जितना था वैसे बताओ पहला तो यहां से उपर नहीं जा रहा है सुनो ध्यान से सुनो यह देखो कि जो लोग बाहर तुरे परती ही मुझे मुझे किस मिटी के लोग है कोई बात रही हुँ खुड़ा रोक लो हां आँ कि अ यह सुनो यह आपकी बड़ी पोटन की बाते आप अपके लिए एक को यह नॉर्मली बात टींहें कि किसी का अंग में कुछ प्रोबलम इंगर यहां से उपर नीजा रहा है just to do तो मेरा यहां न फाल फॉ сделать तो यहां ब्सक्राइब उपर जाई तो यहां से एसा ही लोगों के रुक्ती है तिर वहांग को अपर शुन्द में नॉर्मल लगता है किया लगता है सुन्ने में नॉर्मल लगता है तरे नर्मल कि इसी तरह से लोगों के यंग क्या हो जाती है ड़ेद हो जती पिरमों काम नहीं करते यह तरह आंगा इसक्सक्राइब दिछांग। और तारीफ करो जोर से जोर से जोर से जोर से जोर से तारीफ करो आप अबताओ हालिलोई आप आश्र जी जैसे आपके मुख से आया कि जो बच्चे पढ़ाई में कमजोर है परमेशों ने ब्लैस करने के लिजा रहे हैं यह ब्रदर बता यह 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 प्रोफेटिक वर्ड है और यह हंडर पर संट ऐसा हो चुका है कि यह अच्छी बात है कि जिनके साथ ऐसा है वो आगे आए ताके दूसरों को भी हमें भी पता चले जब आम इनकी गवाही देंगे तो देखना क्योंकि परवित्रात्मा वही बाते बोलता है जो आपके छीवन में हैं ठीक है और इसा हो चुका हंडर परसंट हो जो हुआ हु कि अ तारिक कुर ऐसा हो चुका है नंके लिए भी हो चुका है अगराप आगे अपने रे सीम किया तो आपके लिए भी हो चुका है कि ओप इस किशचीश के तब हर था कि जो मैंने अपने पती से परेशाने और वो यज़ो अपनी और पप के कारणे थो आज वो फ्री होगे और विश्वास करें जब सिर्दे बता रहे हैं किज अपने पती से परेशान्ते और आज इस वर्ड को रिशीव करते की पाप मेसे पाप से हुने और निकाल जुके हैं और यह उन्दपर संग होगा अर्खुदामन ने बोला आपको परमेशा सिखा रहा है क्योंकि हम किसके बच्ची अगर वो अपना मचन देर है हां आपको शुटकारे का वच्चन देर आए तो यह होगा हंड़ा पसंट होगा हां अपने उनसे निकिसे लड़ना है तो यह प्रस्टे संडे और यह संडे तो मैं अनॉंस करूंगा क्योंकि यह प्रभु बोज की मीटिंग है बड़ी ब्लेस्ट मीटिंग है और उस महिने की कि इस जो blessing का मौन थे होलो किया है तो सब एसे नहीं के सब नहीं है फोलो के हैं पर हम उसको इसलिएतों करके रसीब करते हैं क्योंकि उसी महीने में हम Jesus Christ के जन्म की क्या करते हैं खुशी मनाते हैं वाइबल में नहीं लेखा भी हां हो लोग हैं तो मैं बताऊंगा इसका विशा भी आपको पर यह मैं संडे आपको क्लियर करूंगा ओके तब ब्लेसो इशुमसी के नाम से अच्छा किया जो लोग आगे जो आते हैं खुदा के उस वर्ड के लिए उबकार करते हैं तो परमेश्यों से पूरा मुझकु। हैमें कितेट साथ खुशizada लाट passado और और जो और खुशे कि हाँ ब्लेस ओना चाहते हो अपने रस्तों को खूलवाना चाहते हो कि चाहते हो मेरे इस्टर से बात होई वो कहते मेरे पती को सरकारी जोब बिल जें हम तीन सैलरी को शुदा के नाम देंगे कि जब तुम ऐसा मन तियार करोगे तो फरमेश्य क्यों नहीं जोस करेगा हां तो बोलो किया है तुम जो जो खुदा ने दिया तुम उसे भी बोर रहे हो के नहीं कि समझ आ रही है तो जब तुम खुदावन के लिए अपने हिर्दे को मन को खोलते हो तो बाइबल कहता है कि वो अपने स्वर्ग को खोलता है क्या खोलता है अपने स्वर्ग को खोलता है स्वर्ग को मुझे पता है मारी टीम में भी मारी टीम में भी ऐसे कुछ है जो इसमें पूली नहीं मुझे मालूम है पता है पर वो नहीं चाहिए उनके मन मेनी कभी आया पर अगर मैं ऐसा बोरा हूं तो वो पूशेंगे कि हम क्यों नहीं करते हैं कि यह बड़ी ब्लेसिंग अमारे हैं बोलो क्या ही यह मारे लिए ब्लेसिंग का यह एक वे करस्ता जो परमेशन प्यारां एक था कि वो लोड़ी यह भ्लेसिंग अवरे घड़ा हर्दे खुल गया तो तूम है बिने उसके नियम के लिए तुम ये बात को साबद कर रिए तुम परमेशा को प्यार करता हूं उठाओ अपने बेटों को अपने हदिये अपने धिशमांस सारी हाथों में ले लो जितने और ओन्लाइन उनके लिए ये पजाब नैशनल बेंक का ये हमारा कॉट नमबर है और साथ में ये क्या हूँ अरकोट है धनिवाद करो खुदवन बाइब में लिखा है कि लेनी से धिना धन्य और जब कोई इंसान अपने मन को खुदा के लिए खोलता है तो बाइबल कहती है परमिश अपना स्वर खोलता है आज स्वर खुले ये शो मसी की नाम से आपके उपर है मैंने का वो स्वर खुले ये शिशो का आपके उपर आपके कामों पर आपके बिजनस पर आपकी हरे एक चीस पर मैंने का वो स्वर खुले In the name of Jesus In the name of Jesus आपके उपर सारे खुले और शिशो का आपके सारे तमाम बंद रस्ते खुले और आप इसमें पढ़ जाए शो मसी के नाम से Yes, Kudavan इनकी बेटों को ग्रैन करोने प्लेस करें शो मसी के नाम से Amen कोई उठेगा नहीं जब तक सब का पीस जल्दी से जल्दी से आप अकेले ही हो बस Hallelujah अपने साब से एक साइड हो जाओ किसी को इसमें करना तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तो मेरी जाने मेरी बना है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तु खास है तू मेरी जान है, मेरी बना है तू ही मेरी आस है, मेरे लिए तू प्रास है तू ही मेरी आस है, मेरे लिए तू प्रास है तू ही मेरी आस है, मेरे लिए तू प्रास है तू ही मेरी आस है, मेरे लिए तू प्रास है जोब करें झाल हाला तुसे ना सरी लड़ना सिखाया है तूने हाला तुसे ना सरी लड़ना सिखाया है तूने अपनी ही और मुझे का बढ़ना सिखाया है तूने अपनी ही और मुझे का बढ़ना सिखाया है तूने हाला तुसे ना सरी लड़ना सिखाया है तूने हाला तुसे ना सरी लड़ना सिखाया है तूने अपनी ही और मुझे का बढ़ना सिखाया है तूने अपनी ही और मुझे का बढ़ना सिखाया है तूने रेता सदा मेरे पास है तू ही मेरी आस्रे रेता सदा मेरे पास है मेरी ये तू पास है तू ही मेरी आस्रे मेरे तू पास है तू ही मेरी आस्रे मेरे लिए तू पास है तू ही मेरे तू ही मेरे थू झांग दिल के जखम खुदा दोने दिये हैं मिटा दिल के जखम खुदा दोने दिये हैं मिटा दर्दों से नासरी दोने ही दी है शिफा दर्दों से ऐ नासरी तो ने ही दी है शिपाँ दर्दों से ऐ नासरी तो ने ही दी है शिपाँ दिल में मेरे तेरा वास हो मेरे लिए तू पास हो तो ही मेरे वास हो मेरे लिए तू पास है तो ही मेरी आस है मेरे लिए तू पास है तू ही मेरी आस है मेरे लिए तू पास है तू ही मेरे लिए तू पास है अास है तू हमेल जड़िए यह तू है तू हमेल आस है झाल झाल बिन तेरे जीवन कहा बिन तेरे जीवन कहा जीवन तो बसने बहा रेता है ये सु यहा जीवन तो बेपे है कहा आप सिब बस तेरे बास है तो यह खुशी से थोड़ी दिन पहले शाती हुई है तो यह आधर करना चाहते हैं क्या जाते हैं क्या जाते हैं क्या हर आधर किसकी मेहमा है वो लो किसकी मेहमा है हम किसको मेहमा देते हैं इस आधर से तो कहीं ठीक है परमश्राप को परकर दें ठीक है जल्दी से आधर तो ठीक है, हम एक छोटी सी प्रात्ना करेंगी जैसे तेरे वच्चन में लिखा है कि परमिश्र और पती का अकेला रहना अच्छा नहीं निश्चे परमिश्र तुने दो चन को इसलिए मलाया ताके एक गिरे और उसे दूसरा संबाले निश्चे खुदा तेरे वच्चन के मताबिक जो खुदावन जो तुने अशीश दी है उससे खुदावन ये वारस ठहरे और खुदावन ये और भी तेरे प्रेम में बढ़े तेरे प्रेम को समझें क्योंकि आप परमिश्र किसी का धर्म नहीं आप धर्मिक्ता को बनाने के लिए आये हैं और खुदा ये अपनी मैरिस में खुदावन उन सब अशीशों को तेरे अन्यों ग्रह में तेरे साथ जुड़कर इश्मसी तेरे नाम से पाएं आमीं इसारी शीशें सुन्नों भई उसके साथ जुड़े रहने से मिलती है अगर धाली जैसे एक टानी होती है ना जो पेड़ के साथ जुड़ी है अगर वो जुड़ी है तो फल देगी अगर वो काट दी जाएगी तोड़ दी जाएगी तो फल नहीं आएगा इसी रिपी से हमा मेरे लिए तू खासी है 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 अर आप खासी है मेरे लिए तू खासी है सब अंविचार करो अंविचार करो आपको पता है कि प्रभुबूस लेना क्यों जरूरी है इसे नहीं समझे है वो सीख लो समझ लो क्यों जरूरी है ठीक है जो नहीं आये उनको लेकर आना समझ आ रहे है जो व्यक्ति परिशान है बरमेशन नहीं सुनता-सुनता कुछ नहीं करता उसे लेकर आना उसे शुएगा और चंगा करेगा उसकी उदासी को वो दूर करेगा मैं गहता हूं उसको लेकर आना अगर आपकी फैमिली में कोई ऐसा उदास है तो उसके अदासी को दूर करेगा परमिश्य तो संडे प्रभु भूस की मीटिंग को मिस्ट नी करना ठीक है तो इस संडे हम प्रभु भूस में जो हम देते थे वो चीजें तो वो नहीं करेंगे बुलके क्योंकि आप पच्छी का जो टाइम है बस वही कर दो ठीक है तो सिंपल हम जैसे आज करेंगे उसी तरह से करेंगे ठीक है तो तो बस यह कि जो पच्छी का यह जल्दी से कर दो आप अप अपने बच्चे का बस दे उसकी कुशी इतनी कि खुशी से मनाते हैं आपको कोई खुशी नहीं जो मेरे लिए आया और मारा गया है इसने मुझे जीवन दिया है आपको खुशी नहीं उसके जनम के